मैंने कहा लंबी क्लास है, थोड़ा बहुत खा पी लिया जाए, इसीलिए थोड़ा सा लेट हो गया। खीरा खा रहा था, माफी चाहूंगा, लेकिन मुझे लगा कि लंबी क्लास है यार तो थोड़ा खा पी के ही चलते हैं। आप लोग भी खा पी लीजिए क्योंकि लंबा क्लास होगा, दो घंटे के आसपास जाएगा ये क्लास। तो नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल मिश्रा और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel oliveboardssc exam में। उम्मीद करता हूं कि मैं लाइव हो गया हूं और आप सभी मुझे देख पा रहे हैं। जी, थोड़ा पुराना भी रिवीजन कराते चले। सनी कुमार कमेंट पढ़ लिया, मैं उतनी देर से कमेंट ही पढ़ रहा था सारे। थोड़ा थोड़ा पुराना भी रिवाइज कराते चलेंगे, परेशान मत होइए। और रिवाइज कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप अगर डेली Current Affairs देख रहे हैं तो सब आता होगा, सब कुछ आपका पढ़ा हुआ होगा, सब कुछ आपका देखा हुआ होगा, यही आपके पेपर में आएगा। तो Current Affairs की टेंशन, आप अगर डेली Current Affairs देखते हैं तो फिर आपको कोई टेंशन ही नहीं लेनी, फिर बस आप दिन भर वीडियो ही देखिए। देखिए, कई लोग जो होते हैं पढ़ने के तरीके अलग अलग तरीके से अपनाते हैं। जैसे कुछ लोगों को किताबों से पढ़ना पसंद होता है, कुछ लोगों को वीडियो से पढ़ना पसंद होता है, कुछ लोगों को जब ये ऑनलाइन आ गया ना पढ़ने का तरीका, ऑनलाइन वीडियोज मिलने लगे, तब भी कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि किस तरीके से हम पढ़ाई करें। अगर आप सिर्फ ऑनलाइन वीडियोस देख लेते हैं और उनकी क्लासेस कर लेते हैं तो आपको फिर बहुत ज्यादा सेल्फ स्टडी की जरूरत नहीं पड़ती। या फिर आप वीडियोज ही ना देखिए, अपनी ही सेल्फ स्टडी करिए। इससे क्या होता है, आप मल्टी डायरेक्शन में भागेंगे नहीं। अपनी सेल्फ स्टडी करने गए, पता चला अपने हिसाब से पढ़ रहे हैं, फिर किसी टीचर का देख लिया तो वो अपने हिसाब से पढ़ा रहा है। तो ऐसा मत किया करें। मैंने देखा कि कॉम्बिनेशन मत चलाएं। अगर आप यूट्यूब से पढ़ रहे हैं तो सिर्फ यूट्यूब से पढ़ें, और अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो सिर्फ सेल्फ स्टडी करें। फिर परेशान होने की जरूरत नहीं कि यूट्यूब वाले टीचर ने इतना पढ़ा दिया, हमने तो इतना ही पढ़ा। वो कुछ ऐसा कुछ नहीं होता। आपको लगेगा कि एक आध आप वीडियो देखोगे तो आपको लगेगा ये कंटेंट तो आपने पढ़ा ही नहीं, ये टीचर तो बहुत ही भोकाली पढ़ा रहा है। तो इन सब चक्करों में मत पढ़ा करो कि कंपेयर करने लगो कि यार सामने वाले ने क्या पढ़ा दिया, हमने क्या पढ़ लिया। इससे सिर्फ और सिर्फ भ्रम पैदा होते हैं। भ्रम एक होता है भ्रम, एक होता है भरम। भ्रम को मैं बोलता हूं कि मतलब इसमें पागलपंती हो जाती है। मेरी बात आप समझ रहे हो कि अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, ईमानदारी से आप कोई किताब पढ़ रहे हैं, कोई पत्रिका पढ़ रहे हैं, तो फिर यूट्यूब के चक्कर में परेशान होने की जरूरत नहीं है कि हाय भगवान ये टीचर तो ये पढ़ाई दे रहा है, ये टीचर तो वो पढ़ाई दे रहा है। देखो, यूट्यूब में दिखावा होता है, बाह्य आडंबर होता है, और मैं एकदम खुले दिल से आपको कहता हूँ कुछ वैसी चीजें भी पढ़ा दी जाती हैं जो आपके एग्जाम में शायद कभी जीवन में नहीं आएंगी। मैं अब छह महीने का Current Affairs मान लो अगर कराना है किसी को, तो छह महीने का Current Affairs यार एक महीने का Current Affairs कराने में दो घंटे लगते हैं, तो छह महीने का Current Affairs आप ये बताओ एक घंटे की वीडियो में कैसे कराया जा सकता है?
तो वो सिर्फ थंबनेल है और उनके लिए वीडियो है, वो आपके काम की चीज नहीं है। बाकी मेरा हमेशा ऐसा मानना होता है कि जो स्टूडेंट तैयारी कर रहा होता है वो सबसे ज़्यादा समझदार होता है, उसको कोई बेवकूफ़ बना नहीं सकता। तो आपको कोई बेवकूफ़ बना नहीं सकता। आपको लगता है कंटेंट बढ़िया, आप आराम से पढ़िए, और ज़्यादा बढ़िया लगता है तो शेयर कर दीजिए, और ज़्यादा अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिए। चलिए ठीक, हाँ हो जाएगा, आप एकदम टेंशन मत लीजिए, ये पढ़िए चुपचाप, और दुनिया भर का जितना Current Affairs है, जितनी मैगजीन है पढ़ी रहने दो। और अगर तुम्हारे अंदर दम है कि जितनी मैगजीन है तुम उतनी पढ़ सकते हो तो पढ़ लो। और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि तुम एक मैगजीन उठाओगे, एक पत्रिका उठाओगे, उसको पढ़ोगे, और जब दूसरी पत्रिका उठाओगे, दूसरी मैगजीन उठाओगे तो उसमें दूसरी न्यूज मिलेगी, फिर तुम्हें लगेगा अरे ये न्यूज़ तो तुमने पढ़ी नहीं। फिर तीसरी उठाओगे तो तीसरी में दूसरी मिलेगी, फिर चौथी चौथी उठाओगे, इस तरह से तुम्हारे पास न्यूज का भंडार हो जाएगा, लेकिन कवरअप नहीं होगा। तो पढ़िए वही जो एग्जाम में आए, सेलेक्टिव स्टडी करिए, उससे सिलेक्शन होता है। और कंबाइंड स्टडी और कंपाइल्ड स्टडी जब आप करते हैं तो उससे बोर्ड एग्जाम निकालते हैं। तो बोर्ड एग्जाम तुम लोग निकाल चुके हो, यूनिवर्सिटी एग्जाम के लिए पढ़ाई मत करो, आप सेलेक्टिव स्टडी करो, ठीक है। सीजीएल के लिए अक्टूबर से लेकर के मार्च 2022 तक का पूरा पढ़ के जाओ सीजीएल के लिए। उसमें भी बता दे रहा हूं, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी Current Affairs यहीं से आएगा। अगर कोई पागल आदमी पेपर नहीं बनाएगा तो, पेपर अभी बना होगा तो यही है, क्योंकि पेपर बनने के चांस यही है। तो 2020 में उनको जितना पूछना था वो 2019 में पूछ चुके हैं 2020 के Current Affairs पेपर में। अब 2021 में आप आराम से पढ़िए। इसके अलावा पीडीएफ के लिए रीजनिंग बाय राहुल मिश्रा के नाम से एक टेलीग्राम ग्रुप है, इसे ज्वाइन कर लीजिए, पीडीएफ आपको वहां पर मिल जाएगी। किसी भी तरह की और परेशानी होती है पढ़ने से जुड़ी हुई, हमसे बात कर सकते हैं, ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। इसके अलावा एक मॉक लाइव है अभी, आज भी, कल भी रहेगा, कल 10 तारीख है, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है। सीजीएल टीयर 1 के एग्जाम में जाने से पहले एक बार मॉक लगा लीजिए। कल शायद मैं आपको एक वीडियो दूंगा जिसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि रीजनिंग का पेपर अगर टफ आ जाए तो क्या करें, रीजनिंग का पेपर अगर आसान आ जाए तो क्या करें, ठीक रहेगा ये। चलो अब शुरू करते हैं आज के Current Affairs. आज के Current Affairs में सबसे पहला, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? फटाफट से आंसर करिएगा, ठीक है। चलिए, तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस आपका 28 फरवरी को मनाया जाता है। क्यों 28 फरवरी को मनाया जाता है? देखो क्वेश्चन आउट है ये, नेशनल साइंस डे क्यों 28 फरवरी को मनाया जाता है? क्योंकि ये है sir CV Venkataraman. CV Venkataraman को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? 1930 में मिला था। किस लिए मिला था? रमन प्रभाव की वजह से मिला था। कई लोगों को ये पता ही नहीं होता है कि रमन इफेक्ट होता क्या है। रमन इफेक्ट के जरिए आप किसी भी पार्टिकल से लाइट गुजारकर, किसी भी मटेरियल से लाइट गुजार कर लेजर लाइट गुजार कर, एक वर्णीय प्रकाश गुजार कर आप ये पता लगा सकते हैं कि उसका कंपोजिशन कैसा है। बहुत बढ़िया स्टडी थी ये। तो 28 फरवरी को प्रतिवर्ष क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। इसको याद रखिएगा। चंद्रशेखर चंद्रशेखर वेंकट रमन ने इसी दिन रमन प्रभाव की खोज की थी और इसीलिए उन्हें आपका नोबेल पुरस्कार दिया गया था 1930 में। इस बार इसकी जो थीम रही है वो integrated approach in science and technology sustainable future नहीं पूछी जाएगी। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस की थीम नहीं पूछी जाएगी, हमेशा इंटरनेशनल डे की थीम पूछी जाती है। पढ़ लो, क्योंकि अगर हम नहीं पढ़ाएंगे तो मेरा खोपड़ा पकड़ोगे, सर आपने, आप तो बहुत कम पढ़ाते हैं, आपने तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस की थीम ही नहीं बताई, बाकी वो टीचर बहुत बढ़िया पढ़ाता उसने तो बताई, अब वो बेवकूफ़ है तो क्या हम भी बेवकूफ़ी कर रहे हैं। लेकिन हाँ वही है कि रामचंद्र कह गए सिया से ऐसा कलयुग आएगा कि हंस चुगेगा दाना गुड़ का और कौआ मोती खाएगा, तो कौवे मोती खा रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय मुक्केबाज निखत जरीन और नीतू ने तिहत्तरवें स्टैंजा मेमोरियल बॉक्सिंग टूर्नामेंट में कौन सा पदक जीता है? तस्वीरें देख लीजिए भाई, शेयर कराओ सभी लोग। अभी भी हम इंतजार कर रहे हैं कि कुछ बच्चे अभी आएंगे, है ना। बिल्कुल आराम आराम से पढ़ेंगे, कोई जल्दी नहीं है। रात हमारी है, तुम्हारी है, आज रात मेरे साथ गुजारो, है ना। शेयर कराओ भाई फटाफट सभी लोग। कौन सा मेडल मिला था? गोल्ड मेडल मिला। ठीक है, अभी स्पीड पकड़ लेंगे, थोड़ा बच्चे और आ जाए फिर स्पीड पकड़ लेंगे, आप परेशान मत हो। तो निखत जरीन ने ये कहां पर हो रही थी प्रतियोगिता? पहली बात तो ये समझो बुल्गारिया में हो रही थी। तिहत्तरवां स्टैंजा मेमोरियल बॉक्सिंग टूर्नामेंट में अपने अपने फाइनल में स्वर्ण पदक जीता है निखत जरीन ने बावन किलोग्राम वर्ग में, नीतू ने 48 किलोग्राम वर्ग में। यह प्रतियोगिता कहां हो रही थी? बुल्गारिया। बुल्गारिया की राजधानी कोई बताएगा? ठीक है, बुल्गारिया की राजधानी बताएगा कोई? बता दे। बुल्गारिया की राजधानी सोफिया। ठीक है, एक सरकार ने सेबी की नई अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया है? गीता मित्तल जो हैं उनको अभी हाल ही में table tennis federation of India के खिलाफ एक केस हुआ, उसकी प्रशासक के रूप में नियुक्त किया गया है कि वो केस की जांच करो, मनिका बत्रा ने केस किया है। Madhabi Puri Buch is the right answer. SEBI की पूर्णकालिक अध्यक्ष के रूप में नियुक्त की गई है माधवी पुरी बुच। सेबी का गठन कब किया गया था? 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे में। 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे में। इसके अलावा एक और नाम लिखा हुआ है Radhika Jha. Radhika Jha EESL energy efficiency services limited की हेड है। शांति श्री धुलु धुल धुलीपुड़ी पंडित जो हैं वो जेएनयू की पहली महिला वाइस चांसलर बनी है। जेएनयू की पहली महिला वाइस चांसलर बनी है। तो Madhabi Puri Buch is the right answer. SEBI का गठन कब हुआ था? Security exchange board of India, इसका गठन कब हुआ था? इसका गठन हुआ था आपका आ, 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 बारह अप्रैल उन्नीस सौ बयासी, बारह अप्रैल उन्नीस सौ बानवे, सॉरी बयासी नहीं, 1992, 1988 में इसका गठन हुआ था, मतलब और काम करना इसने 1992 से शुरू किया। तो माधवी पुरी बुच का नाम याद रखिएगा। किसी महिला और निजी क्षेत्र के व्यक्ति को पहली बार चुना गया है, ये ध्यान रखिए। आगे बढ़ते हैं। दुबई में आयोजित पैरा वर्ल्ड चैंपियनशिप में एक व्यक्तिगत वर्ग में रजत जीतने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? दुबई में आयोजित पैरा वर्ल्ड चैंपियनशिप में एक व्यक्तिगत वर्ग में यानी कि सिंगल श्रेणी में आपका रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है, इसे याद रखिए। ठीक है, हाँ जी बताइए। Pooja Jatyan, very good, right answer is Pooja Jatyan. जो तस्वीर आप देख पा रहे हैं वो पूजा जातियान की है और पूजा जातियान ने यहाँ पर पैरा तीरंदाज पूजा जातियान ने दुबई में आयोजित पैरा विश्व चैंपियनशिप व्यक्तिगत वर्ग फाइनल में सिल्वर मेडल जीतकर इतिहास रच दिया है। पूजा इस उपलब्धि को हासिल करने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बनी है, इसलिए इसका नाम आप जरूर याद रखें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पूजा जातियान जो इंपॉर्टेंट है केवल वही पढ़ते जाओ। प्रो कबड्डी लीग होती है ना, कबड्डी लीग भी एक, इस बार आठवां खिताब किसने जीता? प्रो कबड्डी लीग का आठवां खिताब किसने जीता है? प्रो कबड्डी लीग का आठवां खिताब आपका दबंग दिल्ली ने जीता है, जिसने पाय, पटना पायरेट्स को हराया। जिसने किसको हराया? पटना पायरेट्स को हराया। किसने जीता है? दबंग दिल्ली ने। बेंगलोर में होने वाली प्रो कबड्डी लीग सीजन आठ के फाइनल में दबंग दिल्ली ने पटना पायरेट को छत्तीस सैंतीस से हरा दिया। ठीक है, ये सब emerging player of the year रखने की याद, याद रखने की कोई जरूरत नहीं है। काहिरा में आयोजित आईएसएफ विश्व कप में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में सौरभ चौधरी ने कौन सा पदक जीता है? देखकर समझ में आ रहा है कौन सा पदक है? फोटो में समझ में आ रहा है कौन सा पदक है? फोटो में है गोल्ड मेडल। क्या है? Gold medal. और इस प्रतियोगिता में भारत सात पदकों के साथ पहले स्थान पर रहा। इस प्रतियोगिता में भारत कौन से स्थान पर रहा है? सात पदकों के साथ पहले स्थान पर रहा है। चार गोल्ड आए हैं, दो आपके सिल्वर आए हैं, एक ब्रॉन्ज आया है। इसके अलावा याद रखिएगा पुरुषों में तो हमें गोल्ड मेडल मिला, लेकिन महिलाओं में ईशा सिंह ने हमें सिल्वर मेडल दिलवाया। महिलाओं में ईशा सिंह ने हमें क्या दिलवाया? सिल्वर मेडल दिलवाया। महिलाओं में ईशा सिंह ने हमें क्या दिलवाया? सिल्वर मेडल दिलवाया। ईशा सिंह भी जो है वो 10 मीटर एयर पिस्टल की इवेंट की खिलाड़ी है। 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट की खिलाड़ी है। ठीक है, सौरभ चौधरी याद रखिएगा। ये प्रतियोगिता कहां आयोजित हो रही थी? मिस्र की राजधानी काहिरा में। इजिप्ट की मुद्रा बताओगे? करेंसी, इजिप्ट की मुद्रा बताओ। ठीक है, इजिप्ट की मुद्रा बताइए, करेंसी बताइए। शेयर करते रहो भाई सभी लोग। आगे चलते हैं। इकतीसवें दक्षिण पूर्व एशियाई खेलों का आयोजन इस साल 12 से लेकर 23 मई तक किस देश में किया जाएगा? यह साउथ ईस्ट एशियन कंट्री की बात हो रही है, आसियान देशों का नाम सुना है, उनकी बात हो रही है।
तो ये कहां पर आयोजित होगा? आईसीआई खेल कहां आयोजित किए जाएंगे? वियतनाम। वियतनाम की राजधानी हनोई। कौन सा संस्करण होगा? इकतीसवां संस्करण होगा। फोटो देख लीजिएगा, फोटो में याद रहेगा। Thirty first South East Asian Games ये कहां पर आयोजित होने वाले हैं? हनोई में आयोजित होने वाले हैं। वियतनाम की राजधानी हनोई में इसका आयोजन किया जाएगा। तो वियतनाम में इकतीसवें दक्षिण पूर्व एशियाई खेलों का आयोजन 12 से लेकर 23 मई तक आयोजित किया जाएगा। 526 आयोजन होंगे। वियतनाम की राजधानी हनोई, कांग निन फूतो और बेकनिन सहित 11 जगहों पर इन खेलों का आयोजन किया जाएगा। आसियान देशों की बात करें, association of South East nation, क्या भारत इसका सदस्य? ध्यान रखिएगा, भारत इसका सदस्य नहीं है। इसमें 10 देश हैं, Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम। वर्तमान समय में इसके सेक्रेटरी जनरल है लिम जॉक होई। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? इंडोनेशिया, जकार्ता में। 1967 में इसको फॉर्म किया गया था। इंडोनेशिया जकार्ता में इसका मुख्यालय है आसियान देशों का। ठीक है, जकार्ता हेडक्वार्टर है, इसको याद रखना। आगे बढ़ो। सड़क पर रहने वाले जानवरों के लिए भारत की पहली एम्बुलेंस किस सरकार द्वारा चलाई गई है या किस राज्य में शुरू की गई? ठीक है, हाँ, सड़क पर रहने वाले जानवरों के लिए भारत की पहली एम्बुलेंस किस, चाचा बना दिया तुमने, हाँ भैया को मेरा प्रणाम कहना, समझदार है ना भैया, किसको कह रहा हूं मैं, अपने पापा को मेरा प्रणाम कहना है ना भदौरिया जी। तमिलनाडु में, ठीक है। अब समझिएगा यहाँ पे एक लोचा है। लोचा यह है कि तमिलनाडु में सड़क के किनारे जो भी जानवर रहते हैं उनके लिए पहली एम्बुलेंस चलाई गई है, लेकिन ये राज्य द्वारा रन नहीं कराई जा रही है, ये एक एनजीओ द्वारा रन कराई जा रही है। स्टेट द्वारा रन कराई जाने वाली पहली एम्बुलेंस आंध्र प्रदेश में चलाई गई है। स्टेट द्वारा यानी कि राज्य सरकार द्वारा चलाई जाने वाली पहली एम्बुलेंस जानवरों के लिए, एम्बुलेंस फॉर एनिमल, ये किसने शुरू की है? आंध्र प्रदेश सरकार ने शुरू की। ये किसने शुरू की है? आंध्र प्रदेश। तो यहां पर आप, मैं लिख देता हूं state run ambulance for animal, state run ambulance for animal, government द्वारा, ठीक है। और तमिलनाडु में जो चलाई गई है उसको बोला गया है, उस एम्बुलेंस को बोला गया है हॉस्पिटल ऑन व्हील्स। क्या बोला गया है? Hospital on wheel. इसमें जो ड्राइवर होगा वही डॉक्टर होगा, वही पशु चिकित्सक होगा, वही सब कुछ होगा। आंध्र प्रदेश में कराई जा रही है। जबकि काऊ एम्बुलेंस भी चलाई गई है, ये मैंने आज सुबह ही बताया है शायद। आज सुबह वाले current affairs किसने किसने नहीं देखा, देख लिया करो भाई, अगर उसमें हजार से कम भी हो जाएंगे तो मुझे मुझे बंद करना पड़ जाएगा। काऊ एम्बुलेंस जो है ये यूपी सरकार ने चलाई है। काऊ एम्बुलेंस किसने चलाई है? यूपी सरकार ने। काऊ एम्बुलेंस किसने चलाई है? यूपी सरकार ने, ठीक है। हाँ, हॉस्पिटल ऑन व्हील कहाँ पे चलाई गई है? तमिलनाडु में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ये देश की पहली पूरी तरह से सुसज्जित मोबाइल एम्बुलेंस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है। मद्रास उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश अनीता सुमंत।
ब्लू क्रॉस सोसाइटी अध्यक्ष है। ब्लू क्रॉस एक सोसाइटी है जो जानवरों की देखरेख करती है, उनके द्वारा। ये कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन की एक आत्मकथा का पहले खंड का विमोचन किया। उस आत्मकथा का नाम क्या है? ठीक है, उस आत्मकथा का नाम क्या है? उंगलिल उर्वन। उस आत्मकथा का नाम क्या है? उंगलिल उर्वन, यानी कि वन एमंग यू. भारत की पर्यावरण रिपोर्ट 2022 के अनुसार भारत 17 सतत विकास लक्ष्यों को हासिल करने में कौन से नंबर पर चल रहा है? एसडीजी रैंकिंग में भारत की रैंकिंग कितनी है? एसडीजी रैंकिंग में भारत की रैंकिंग कितनी है? एसडीजी रैंकिंग में भारत की रैंकिंग 120 है, जबकि पूरे भारत में सबसे बढ़िया प्रदर्शन करने वाला जो राज्य है वो केरल है। स्टेट के बात की जाए तो स्टेट जो है वो है केरल। क्या के लिए एसडीजी इंडेक्स की बात करें जाए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इंडेक्स की बात की जाए तो उसमें सबसे बढ़िया प्रदर्शन करने वाला जो स्टेट है वो कौन सा है? केरल है। सबसे बढ़िया प्रदर्शन करने वाला जो स्टेट है वो कौन सा है? वो है केरल। ठीक है, और इस इंडेक्स में जो टॉप पर है वो फिनलैंड है। इस इंडेक्स पे जो टॉप पर है वो कौन सा है? फिनलैंड है। एसडीजी इंडेक्स में टॉप पर कौन सा है? फिनलैंड है। चलो कुछ सवाल कुछ सवाल पूछूंगा एसडीजी इंडेक्स से जुड़ा हुआ। आपका जेंडर इक्वलिटी, जेंडर इक्वलिटी, लैंगिक समानता, ये कौन सा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है? जेंडर इक्वलिटी ये कौन सा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है? यानी कि कौन से नंबर का sustainable development goal? Clean water and sanitation, clean water and sanitation ये कौन से नंबर का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है? क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन छठा नंबर है। जेंडर इक्वलिटी जो है वो पांचवा नंबर, जेंडर इक्वलिटी जो है वो पांचवा नंबर है। क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन आपका छठा नंबर है। ठीक है, याद रखिएगा। तो इस अच्छा स्टेट की कैटेगरी में तमिलनाडु जो है वो दूसरे नंबर पर आया है एसडीजी इंडेक्स के मामले में। ठीक, अब मैंने अब तुम कहोगे सर एसडीजी इंडेक्स पढ़ाते पढ़ाते जेंडर इक्वलिटी क्यों बताने लगे? ओवरऑल एसडीजी इंडेक्स में केरल टॉप पर है। आप कह रहे थे ना पुराना रिवाइज कराते चलो, तो मैं पुराना रिवाइज करा रहा हूं। एसडीजी इंडेक्स में ओवरऑल केरल टॉप पर है, लेकिन अगर आप जेंडर इक्वलिटी एसडीजी इंडेक्स की बात करें, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर फाइव की बात करें, केवल इस इंडेक्स की बात करें, तो इसमें छत्तीसगढ़ टॉप पर है। इसमें कौन टॉप पर है? इसमें छत्तीसगढ़ टॉप पर है। इसमें कौन सा टॉप पर है? इसमें छत्तीसगढ़ टॉप पर है। ये इंडेक्स अलग से जारी किया गया। इसमें टॉप पर कौन है? छत्तीसगढ़ है। ठीक है, याद करिएगा। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहां पर देखा जाए तो 2030 के एजेंडे के तौर पर एक देशों द्वारा 2015 में अपनाए गए 17 सतत विकास लक्ष्यों को 117 से 3 स्थान नीचे खिसक गया है। भारत 120वें स्थान पर पहुंच गया। नवीनतम रैंकिंग अनुसार भारत और पाकिस्तान को छोड़कर सभी दक्षिण एशियाई देशों से पिछड़ रहा है। इस सूची में पाकिस्तान 129वें नंबर पर है, भारत से आगे भूटान 75वें नंबर पर है, श्रीलंका 87वें नंबर पर है, नेपाल 96 नंबर और बांग्लादेश 109वें नंबर पर चल रहा है। बिहार और झारखंड जिनकी तैयारी 2030 के एसडीजी को पूरा कर पाने के लिए बहुत कम है, वो सबसे नीचे हैं। इस श्रेणी में केरल प्रथम स्थान पर है, तमिलनाडु दूसरे स्थान पर है, तीसरे स्थान पर गोवा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड ने साझा तौर पर स्थान हासिल किया है। केंद्र शासित प्रदेशों में चंडीगढ़ जो है वो टॉप पर है। केंद्र शासित प्रदेशों में चंडीगढ़ टॉप पर है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। विश्व वन्य जीव दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? ठीक है, चलिए चलिए, तो ये प्रत्येक वर्ष आपका 3 मार्च को मनाया जाता है। इसकी थीम आपको याद रखनी पड़ेगी। विश्व वन्य जीव दिवस की थीम याद है आपको? देखिए पहले इसकी थीम दूसरी थी, बाद पहले इसकी थीम थी protection of major species for the restoration of ecosystem. फिर पता नहीं पर्यावरण कार्य को यूएनईपी को क्या सूझा, उन्होंने इसकी थीम बदली है। उसका नाम, वो थीम नोट कर लीजिए, recovering key species, recovering key species for the restoration of, for the restoration of ecosystem, for the restoration of ecosystem. ठीक है, थोड़ा सा चेंज किया है, पहले प्रोटेक्शन ऑफ मेजर स्पेसीज था, बाद में उन्होंने रिकवरिंग की स्पेसीज कर दिया है for the restoration of ecosystem. विश्व वन्य जीव दिवस की थी। ठीक है, बायोडाइवर्सिटी आपका एसडीजी नंबर 15 है। बायोडाइवर्सिटी आपका एसडीजी नंबर 15 है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर 15 है। ठीक है सर, कल का पीडीएफ नहीं मिला, मिल जाएगा। ठीक, इसको कंप्लीट कर लीजिएगा, इसको बदल लीजिएगा। ठीक है, recovering key species for the restoration of ecosystem. आगे इसके अलावा 3 मार्च को वर्ल्ड हेयरिंग डे भी मनाया जाता है, यानी कि सुनाई देने वाला दिवस भी मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम रही to hear for life and listen with care. तो आपको याद रखना है 3 मार्च को अंतरराष्ट्रीय कान देखभाल दिवस भी मनाया जाता है। वर्ल्ड हियरिंग डे भी आपका 3 मार्च को ही मनाया जाता है। 3 मार्च को वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे भी मनाया जाता है। आगे नाइट फ्रैंक की द वेल्थ रिपोर्ट के अनुसार अरबपतियों के मामले में भारत कौन से नंबर पर है? दुनिया में कौन से नंबर पर है? अरबपतियों के मामले में भारत कौन से नंबर पर है? जिन्होंने लाइक कर दिया है वीडियो को, उन सभी से गुजारिश है कि भाई अपने सभी दोस्तों को बुला लाएं, यहाँ पर थोड़ी देर लाइव हो जाते हैं तो मजा आ जाएगा। तो भारत जो है अरबपतियों के मामले में तीसरे नंबर पर है। नंबर 1 पर यूएसए है, नंबर 2 पर चाइना है और नंबर 3 पर भारत है। यानी कि अरबपति दुनिया के सबसे ज्यादा कहां पर है? वो भारत में।
तीसरे नंबर पर। नाइट फ्रैंक के वेल्थ रिपोर्ट के अनुसार भारत में अल्ट्रा हाई नेट वर्थ व्यक्तियों की सूची में 11% की वृद्धि हुई है और भारत में वर्तमान समय में आपके 145 अरबपति हैं, जबकि संयुक्त राज्य अमेरिका में 748 अरबपति हैं, चीन में पाँच सौ चौवन है और भारत में 145 हैं। भाई मैं तो 145 में बिल्कुल भी नहीं आता हूं, तो राइट आंसर यहां पर भारत तीसरे नंबर पर होगा, अमेरिका, चीन और भारत। अगला सवाल, हाल ही में किसी फाउंडेशन द्वारा पूरी तरह से सोलराइज होने वाला पहला गांव कौन सा बन गया? एक फाउंडेशन ने क्या किया, पूरी तरह से एक गांव को सोलराइज कर दिया। वो गांव कहां का है, उसका नाम क्या है, उसका नाम क्या है? नहीं, मोबांग नहीं, कतई नहीं, मोबांग कतई नहीं, इसका नाम है दुधाला। उसका नाम क्या है? दुधाला। उस गांव का नाम क्या है? दुधाला। गुजरात का दुधाला एक फाउंडेशन द्वारा पूरी तरह से सोलराइज होने वाला पहला गांव बन गया है। वैश्विक सौर पैनल निर्माता और ईपीसी सेवा प्रदाता गोल्डी सोलर ने श्री रामकृष्ण नॉलेज फाउंडेशन के साथ दक्षिणी गुजरात के दुधाला गांव में सोलराइजेशन की नींव रखी और यहां पर जो भी 350 घर है, आंगनबाड़ी, ग्राम पंचायत, सभी को सोलर रूफटॉप से टॉप कर दिया है। इसके अलावा याद रखिएगा मौबुआंग ये मिजोरम का है और ये पहला ओडीएफ प्लस गांव है मिजोरम में। मिजोरम में ओडीएफ प्लस गांव पूरी तरह से शौच मुक्त, खुले में शौच मुक्त, शौच मुक्त नहीं हो सकता, कोई नहीं हो सकता। धनौरा भारत का पहला स्मार्ट गांव है। अकोदरा देश का पहला पूरी तरह से डिजिटल गांव। ये तीन गांव, चार गांव याद रखिएगा। माबुआंग जो है वो ओडीएफ प्लस है, ठीक है। धनौरा भारत का पहला स्मार्ट गांव है। अकोदरा देश का पहला पूरी तरह से डिजिटल गांव है। आगे मार्च 2022 में सातवें इंडिया इंडस्ट्री वाटर कॉन्क्लेव में किस सरकारी संगठन को स्पेशल जूरी अवार्ड से सम्मानित किया गया? इंडिया इंडस्ट्री वाटर कॉन्क्लेव मतलब वाटर से जुड़ा हुआ कोई अवार्ड होगा, तो ये मिला है national mission for clean Ganga. National mission for clean Ganga किस देश के सहयोग से भारत में चलाया जा रहा है? आप नाम से पता चलता है कि गंगा को क्लीन करने के लिए चलाया जा रहा है। वर्तमान समय में इसके जो निदेशक हैं वो हैं जी अशोक कुमार। इनका नाम क्या है? जी अशोक कुमार। इनको भारत के रेन मैन ऑफ इंडिया के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि इन्होंने कैच द रेन नाम का एक अभियान चलाया था। कैच द रेन नाम का एक अभियान इन्होंने चलाया था। कैच द रेन नाम का एक अभियान चलाया था। तो national mission for clean Ganga ये 12 अगस्त 2011 को शुरू किया गया था और ये किस देश के सहयोग से चल रहा है? जर्मनी के सहयोग से भारत में चलाई जा रही है। जर्मनी के सहयोग से कहां पर चलाई जा रही है? भारत में चलाई जा रही है। गंगा को स्वच्छ किया जा रहा है। इससे पहले 1986 में आपका गंगा एक्शन प्लान आया था, जिसका 2014 में नाम बदलकर नमामि गंगे परियोजना कर दिया गया।
नमामि गंगे परियोजना कर दिया गया, नमामि गंगे परियोजना कर दिया गया। वो national mission for clean Ganga का ही हिस्सा है। 1986 में गंगा एक्शन प्लान आया था, 1986 में गंगा एक्शन प्लान आया था, जो बाद में 2014 में आपका नमामि गंगे योजना के नाम से बदल दिया गया था। ठीक है, चलिए, टाटा आईपीएल टूर्नामेंट के लिए ऑफिशियल पार्टनर किसको बनाया गया है? टाटा आईपीएल टूर्नामेंट के लिए, जो कि अब 15वां टूर्नामेंट खेला जा रहा है, उसका ऑफिशियल पार्टनर किसको बनाया गया है? रुपए को। रुपए का मोटो याद रखिएगा, one nation one rupee, one nation one rupee, इसका टैगलाइन है वन नेशन वन रुपए। इसको कौन चला रहा है? NPCI, national payment corporation of India. National payment corporation of India के वर्तमान समय में हेड कौन है? दिलीप असबे। हेड मतलब सीईओ दिलीप असबे। वर्तमान समय में इसके जो हेड हैं, सीईओ हैं national payment corporation of India के, वो आपके दिलीप असबे हैं। थोड़ा सा पुराना न्यूज के बारे में बात करें तो ऐसा कौन सा देश है जिसने भारत के यूपीआई को मान्यता दे दी है? ऐसा कौन सा देश है जहां आप भारत के यूपीआई ऑपरेटर्स को यूज कर पाएंगे? अभी हाल ही में यूपीआई को किसने दे दिया? नहीं, पंद्रहवां आईपीएल है, पंद्रहवां आईपीएल है, ठीक है, नेपाल। ठीक है, ये क्या है? नेपाल। याद रखिएगा, नेपाल ने भारत के यूपीआई को मान्यता दे दी है और ऐसा करने वाला नेपाल भारत का साथ पहला साझेदार है, नेपाल। ठीक है, चलिए, 4 मार्च 2022 को दिग्गज क्रिकेटर शेन वॉर्न का निधन हो गया, उनका संबंध किस देश से? क्या प्रश्न है, हटाते हैं इसको ना, ऑस्ट्रेलिया से। ठीक है, अच्छा, अभी हाल ही में ऑस्ट्रेलियाई नहीं, आ, आपका women ICC women world cup वो किसने जीता है? वो ऑस्ट्रेलियाई टीम ने जीता है। किसको हराकर जीता है? कहां पर हो रहा था? न्यूजीलैंड में हो रहा था। ऑस्ट्रेलिया की टीम ने इंग्लैंड की टीम को हरा करके ये आपका वर्ल्ड कप जीत लिया। ठीक है, सातवीं बार ऑस्ट्रेलिया ने आपका वीमेन वर्ल्ड कप जीता है। कितनी बार? सातवीं बार। मतलब चाहे पुरुषों की टीम हो चाहे महिला की टीम, क्रिकेट में ऑस्ट्रेलिया का कोई सानी नहीं है। तो सातवीं बार, seventh time women world cup कहां पर हो रहा था? न्यूजीलैंड में हो रहा था। किसने जीता है? ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। प्लेयर ऑफ द सीरीज किसको घोषित किया गया है? एलिसा हीली को। प्लेयर ऑफ द सीरीज किसको घोषित किया गया है? एलिसा हीली को। प्लेयर ऑफ द सीरीज कौन रही है? एलिसा हीली। ठीक है, हाँ, आगे बढ़ते हैं। 4 मार्च 2022 को एफएटीएफ ने किस देश को अपनी ग्रे लिस्ट में शामिल कर लिया? एफएटीएफ की दो लिस्ट होती है, एक ब्लैक लिस्ट और एक ग्रे लिस्ट। ग्रे लिस्ट में वर्तमान समय में 24 कंट्री है, इसमें से एक देश को अभी हाल ही में शामिल किया, उसका नाम क्या है?
यूएई, संयुक्त अरब अमीरात, यूनाइटेड अरब अमीरात। इससे पहले जॉर्डन, माली और टर्की को शामिल किया था। इससे पहले जब उनकी बैठक हुई थी तो इन्होंने जॉर्डन, माली और टर्की को शामिल किया था। ठीक है, अभी एफएटीएफ में हेड बने हैं, उनके बारे में हम लोग अभी क्वेश्चन के फॉर्म में चर्चा कर लेंगे, तो उनको नहीं देखते हैं, अभी आगे आएगा एक बार फिर। तो जॉर्डन, माली और टर्की, यूनाइटेड अरब अमीरात, कुल मिला के कितने कंट्री वर्तमान समय में एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में है? 24 कंट्री है। कितने कंट्री हैं? 24 कंट्री है। एफएटीएफ का मुख्यालय कहाँ है, एफएटीएफ के हेड कौन है, वो हम लोग अभी हाल ही में देख लेंगे। ठीक है, मार्कस। आगे बढ़ते हैं। तो यूएई को अभी हाल ही में शामिल कर लिया गया। बाकी ये वो लाइन, ये वो लिस्ट है जो आपके ग्रे लिस्ट में शामिल है। 24 कंट्री वर्तमान समय में ग्रे लिस्ट में शामिल हैं। अच्छा, दो कंट्री थे जिनको हटा दिया था अभी ग्रे लिस्ट से, उनका नाम याद रख लीजिए, उनका नाम है Mauritius and Botswana. Mauritius and Botswana, ये दो कंट्री ऐसे थे जिनको अभी हाल ही में ग्रे लिस्ट से क्या कर दिया गया था, हटा दिया गया था। इनको हटा दिया गया था और चार को शामिल कर लिया था। ठीक है, जॉर्डन, माली और तीन को शामिल किया था, जॉर्डन, माली और जॉर्डन, माली, टर्की और यूएई, चार को शामिल किया। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, राजा कुमार, टी राजा कुमार सिंगापुर अभी आ जाएगा। आगे, एशियाई खेलों के ट्रायल में भाग लेने वाले सबसे कम उम्र के इक्वेस्टेरियन एथलीट और एकमात्र नागरिक कौन बन गए हैं? अभी तक जितने भी आपके घुड़सवार हुए हैं वो सारे के सारे सेना से संबंधित हुए हैं। पहली बार कोई नागरिक व्यक्ति जो है वो इक्वेस्टेरियन बना है और उनका नाम है शशांक कटारिया। उनका नाम क्या है? शशांक कटारिया। इससे पहले फवाद मिर्जा का नाम आपने सुना होगा, वो भारतीय घुड़सवार रहे हैं जी। तो ये है शशांक कटारिया। बिल्कुल बैठने की जगह मिल जाएगी, कहीं जगह बना दो भाई इसके लिए। शशांक सिंह कटारिया एशिया खेलों में ट्रायल में भाग लेने वाले सबसे कम उम्र के इक्वेस्ट्रियन एथलीट और एकमात्र भारतीय नागरिक बन गए हैं। उन्होंने 22 से 27 फरवरी 2022 तक आरबीसी मेरठ द्वारा आयोजित नेशनल इक्वेस्ट्रियन चैंपियनशिप में भाग लिया है। फवाद मिर्जा का नाम रखिए, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में भारत के ट्विटर नीति की टीम का नया प्रमुख किसे बनाया गया है? ट्विटर पॉलिसी का टीम का नया प्रमुख किसे बनाया गया है? तो ये है समीरन गुप्ता। समीरन गुप्ता जो है वो ट्विटर के नए प्रमुख बनाए गए हैं। ट्विटर की स्थापना वर्तमान समय में अभी ट्विटर के सीईओ भी बनाए गए। ट्विटर इंडिया के सीईओ कौन है? पराग अग्रवाल। तो ये पुरानी न्यूज हो गई ट्विटर की, पराग अग्रवाल। ट्विटर के संस्थापक कौन है? ट्विटर के संस्थापक हैं जैक डोर्सी, बिज स्टोन और इवान विलियम। ठीक है, नोहा ग्लास। तो जैक डोर्सी का नाम आप याद रखिएगा। ट्विटर 2006 में आपकी अस्तित्व में आई थी, 2006 में अस्तित्व में आई थी ट्विटर। ठीक है, Samiran Gupta Twitter India policy head. निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सीबीआई से आम सहमति वापस लेने वाला नौवां राज्य बन गया है?
नौवां राज्य बन गया है। एक बार शेयर कराइएगा, जिन्होंने लाइक नहीं किया है वो लोग लाइक कर देंगे वीडियो को। सीबीआई से आम सहमति वापस लेने वाला नौवां राज्य कौन सा बन गया है? मेघालय। इसका मतलब ये हुआ कि अब सीबीआई मेघालय में बिना राज्य सरकार के अनुमति के कोई जांच नहीं कर सकती। मतलब कभी-कभी क्या होता है, सीबीआई के अधिकारी रेकी करने जाते हैं, तो अगर इस तरीके का कुछ वहां पे पकड़ा जाएगा तो वो गैर कानूनी माना जाएगा, यानी कि मेघालय के किसी भी व्यक्ति की जांच जो है वो सीबीआई गुपचुप तरीके से नहीं कर सकती। तो मेघालय कर लिया है, इससे पहले पंजाब ने वापस लिया था। तो सीबीआई से आम सहमति वापस लेने वाला मेघालय नौवां राज्य बना है। इससे पहले महाराष्ट्र, पंजाब, राजस्थान, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, केरल और मिजोरम ने भी सीबीआई से आम सहमति वापस ले रखी है। मिजोरम 2015 में सीबीआई से आम सहमति वापस लेने वाला पहला राज्य था। 2015 में सीबीआई से आम सहमति वाले ना। आदर्श सिंह कह रहे सर मेरा नाम ले लो, ले लिया भाई। आदर्श सिंह, आप मुझे ये बताओ कि सीबीआई के वर्तमान समय में डायरेक्टर कौन है? सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के वर्तमान समय में डायरेक्टर कौन है? मेन डायरेक्टर की बात कर रहा हूं, एडिशनल डायरेक्टर की बात नहीं कर रहा हूं। प्रवीण सिन्हा मत बताना, प्रवीण सिन्हा जो है वो सीबीआई के एडिशनल डायरेक्टर हैं और अभी हाल ही में उनको इंटरपोल का एशिया कमेटी का हेड बनाया गया। ठीक है, बताइए। हाँ, गुपचुप मतलब होता है, सीबीआई वाले होते हैं वो जांच करते हैं। जैसे आप शिकायत कर दो सीबीआई की कि ये बहुत पैसा कमा रहे हैं, भ्रष्टाचार कर रहे हैं, तो वो एक आदमी को भेजेंगे, वो अपना रहेगा, कहीं उसके घर में रहेगा, कहीं कहीं घूम फिर के रहेगा, वो अफसर होगा लेकिन वो रहेगा, उसकी जांच करेगा पूरी, वो गुपचुप तरीके से जांच होता है। सीबीआई के डायरेक्टर कौन है बताइए? Very good, Subodh Kumar Jaiswal. CBI के वर्तमान समय में डायरेक्टर कौन है? सुबोध कुमार जायसवाल। एक न्यूज और सीबीआई से जुड़ी हुई चर्चा में थी, आपकी पुरानी national stock exchange chief Chitra, Chitra ji जो है, चित्रा रामकृष्णा, चित्रा रामकृष्णा, इनके इनको अभी हाल ही में सीबीआई ने उठा लिया था, क्योंकि उन्होंने जब एनएसई में हेड थी, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में हेड थी, तो इन्होंने बहुत सारे लोगों को कोलोकेशन दिया था, मतलब कि कुछ अलग अलग ऐसा बोला गया कि कुछ जानकारी शेयर मार्केट से बाहर दे दो तो उससे पैसा कमाते हैं ना, वैसा कुछ होता है, तो वैसा इन्होंने कुछ किया था। इनका नाम याद रखिएगा, चित्रा रामकृष्णन, ये अभी चर्चा में रही थी। ठीक है, एनएसई यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना एक अप्रैल उन्नीस में की गई थी। एनएसई की स्थापना कब की गई थी? एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ, वन अप्रैल वन अप्रैल 1963। वर्तमान समय में एनएसई के हेड कौन है? विक्रम लिमये, विक्रम लिमये। वर्तमान समय में एनएसई के हेड कौन है? विक्रम लिमये, याद रखिएगा। ठीक है, चित्रा रामकृष्णन का नाम याद रखिएगा, ये नोटोरोसलियसली मतलब कि अलग तरीके का नाम याद रखिएगा, अलग तरीके से याद रखिएगा, कभी कभी अच्छा। ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हाल ही में स्टडी इन इंडिया मीट 2022 का उद्घाटन कहां पर हुआ?
वो कह रही है चुप रहो, तो कुछ बोलो नहीं मेरे बारे में ना। इसका आयोजन अभी हाल ही में कहां पर हुआ है? ढाका में हुआ है। इसका आयोजन कहां पर हुआ? ढाका में। तो 4 मार्च 2022 को ढाका में 2 दिवसीय स्टडी इन इंडिया बैठक का उद्घाटन हुआ। स्टडी इन इंडिया कार्यक्रम 2018 में शिक्षा मंत्रालय द्वारा शुरू की गई एक परियोजना है। इसमें सार्क, अफ्रीका, दक्षिण पूर्व एशिया और मध्य एशिया और मध्य पूर्व में फैले 150 से अधिक देशों को छात्रों को आकर्षित किया जाता है। मतलब ढाका में गए भारत के जो प्रमुख देश वगैरह, भारत भारत के जो प्रमुख स्कूल वगैरह हैं या जो आपकी संस्थाएं वगैरह, वो वहां पे स्टॉल लगाती हैं, उनको बताती हैं कि आइए आप भारत में एडमिशन लीजिए। आगे, भारत श्रीलंका नौसेना अभ्यास स्लीनेक्स का कौन सा संस्करण 7 मार्च को विशाखापट्टनम में शुरू हुआ? स्लीनेक्स का कौन सा संस्करण हुआ? भारत और श्रीलंका के बीच में कौन सा संस्करण हुआ? भारत और श्रीलंका के बीच में मित्र शक्ति भी होता है। इस बार मित्र शक्ति कहां पर आयोजित हुआ था? आपका अम्पारा श्रीलंका में। इसका आठवां संस्करण था, आठवां संस्करण था मित्र शक्ति का। ये भारत और श्रीलंका के बीच में होता है। इस बार ये कहां पर आयोजित किया गया था? अम्पारा में आयोजित किया गया था। अम्पारा कहां पर है? श्रीलंका में। हम लोग किसकी बात कर रहे हैं? हम लोग स्लीनेक्स की बात कर रहे हैं। ये नौसैनिक वाला संस्करण है और इसका ये नौवां संस्करण था। ये कहां पर आयोजित हुआ? ये विशाखापट्टनम में आयोजित, ठीक है। तो स्लीनेक्स विशाखापट्टनम में, मित्र शक्ति आठवां संस्करण अम्पारा में, इंडिया और श्रीलंका के बीच, ठीक। लंका की तो लंका लगी पड़ी है गुरुदेव, ये बात तो सही है। नौवां श्रीलंका भारत नौसेना अभ्यास स्लीनेक्स मार्च 2022 में विशाखापट्टनम में शुरू हुआ। और अगर तुम लोग भी ये सब मतलब ऐसे हर चीज फ्री में पाओगे ना तो यही होएगा, ठीक है। राहुल सर कहाँ हैं? हम हम सामने खड़े हैं, डीके क्लासेस एकदम खड़े हैं, ठीक। तो ये कौन सा संस्करण था? ये नौवां संस्करण था। कौन सा? श्रीलंका और भारत नौसेना के बीच में स्लीनेक्स नौवां संस्करण था। आगे बढ़ते हैं। 6 मार्च 2022 को उस्ताद अमजद अली खान पंडित को Pandit Hariprasad Chaurasia life time achievement award से सम्मानित किया गया। उनका संबंध किस वाद्य यंत्र से? देखो दो नाम है, एक है अमजद अली खान, तो इनकी फोटो में ये क्या बजा रहे हैं अगर आपको ये पता चल गया तो आपको पता चल जाएगा इस ये अवार्ड क्यों दिया गया। तो ये बजा रहे हैं सरोद। ये क्या बजा रहे हैं? सरोद। अच्छा, ये जो है पंडित हरिप्रसाद चौरसिया अवार्ड दिया गया, life time achievement award, Pandit Hariprasad Chaurasia क्या बजाते थे? पंडित हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध किससे है? पंडित हरो हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध किससे है? ध्यान रखिएगा, पंडित हरिप्रसाद चौरसिया बांसुरी बजाते थे। अच्छा, जाकिर हुसैन क्या बजाते हैं?
जाकिर हुसैन क्या बजाते हैं? जाकिर हुसैन तबला बजाते हैं। जाकिर हुसैन का संबंध किससे है? तबला से। किससे है? तबला से। एक दिन जब ये कोई न्यूज आई थी तो मैंने कराए थे, सारे कराए थे। पंडित रविशंकर क्या बजाते हैं? पंडित रविशंकर का नाम सुना? सुना ही होना चाहिए। पंडित रविशंकर क्या बजाते हैं? पंडित रविशंकर क्या बजाते हैं? वेरी गुड, सितार। पंडित रविशंकर क्या बजाते हैं? सितार बजाते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए कि प्रसिद्ध वाद्य यंत्र बजाने वाले, उनको प्रसिद्ध जो मतलब अग्रणी जो बजाने वाले हैं उनके नाम आपको जरूर पता होना चाहिए। हाल ही में एसबीआई ने डिजिटल बैंकिंग के संचालन के लिए किसे अपना उप प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया है? अब इसमें मैं ऑप्शन से करवाऊंगा। संजीव सान्याल की बात की जाए तो इनको अभी हाल ही में इकोनॉमिक एडवाइजर बनाया गया है पीएमओ में। इनको क्या बनाया गया है? इकोनॉमिक एडवाइजर बनाया गया है प्रधानमंत्री ऑफिस में। Nitin Chugh is the right answer. इनको एसबीआई ने अपना उप प्रबंध निदेशक बनाया है। राकेश शर्मा को क्या बनाया गया है? राकेश शर्मा जो है ये आईडीबीआई बैंक के हेड बनाए गए। किसके बैंक बनाए गए? IDBI bank. IDBI bank किसका है? ध्यान रखिएगा ये एलआईसी का बैंक है। पूरी तरीके से 100% स्वामित्व तो है आईडीबीआई बैंक में एलआईसी का। माधवीपुरी बुच हमने अभी देख ही लिया, ये सेबी की हेड बनाई गई। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? नितिन चुग, जिन्हें एसबीआई ने अपना डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया है फॉर डिजिटल बैंकिंग। आगे, March 2022 को 6 विश्व कप में भाग लेने वाली पहली महिला क्रिकेटर कौन बन गई है? पूरे विश्व में अभी तक किसी ने भी 6 विश्व कप में भाग नहीं लिया, केवल एकमात्र महिला क्रिकेटर। और ओवरऑल पुरुष और महिला दोनों की बात कर ली जाए तो तीसरी क्रिकेटर है। पुरुष और महिला तीनों की बात कर ली जाए तो तीसरी क्रिकेटर, दोनों की बात कर ली जाए तो राइट आंसर है मिताली राज। सर्वाधिक मैचों में कप्तानी करने का भी रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ दिया है। 24 वनडे वर्ल्ड कप मैचों में कप्तानी की है, तो ये भी रिकॉर्ड जो है। एनोनिमस कह रहा है सर आपने मेरा नाम नहीं लिया, तुम्हारा नाम ही नहीं है तो कैसे मैं नाम लूं। मिताली राज 6 March 2022 को सचिन तेंदुलकर और पाकिस्तान के जावेद मियांदाद के साथ 6 विश्व कप में भाग लेने वाली तीसरी क्रिकेटर और पहली महिला क्रिकेटर बनी है। उन्होंने न्यूजीलैंड में आईसीसी महिला विश्व कप में पाकिस्तान के साथ शुरुआती मैच के दौरान ये उपलब्धि हासिल की है। उन्होंने 2005, 2009, 2013, 2017 और 2022 में इस आयोजन में खेलने से पहले अपनी इस उपस्थिति दर्ज कराई। आगे, फिलिस्तीन में हाल ही में एक भारत के राजदूत का निधन हो गया था, उनका नाम क्या है? फिलिस्तीन में अभी हाल ही में आपका एक भारतीय राजदूत का निधन हो गया था, आपको उनका नाम बताना है। शेयर करते रहना भाई, बहुत कम है लोग हैं, ऐसे मजा नहीं आता है। जब ज्यादा लोग आते हैं तो ज्यादा मजा आता है। मुकुल आर्या, एक जमाना था जब JALJALA के लिए पांच पांच सौ लोग आया करते थे, आज JALJALA एकदम खत्म हो गया। राइट आंसर क्या है? मुकुल आर्या।
फलस्तीन की राजधानी क्या है? रामल्ला। फलस्तीन की राजधानी क्या है? रामल्ला, याद रखिएगा। प्रेसिडेंट है मोहम्मद अब्बास। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? जल्दी जल्दी करो थोड़ा सा, आप आसन ले लीजिए। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है 8 मार्च को, और इस बार इसकी जो थीम रहेगी वो भी आपको देखनी पड़ेगी। तो इस बार 8 मार्च को जो थीम रही वो है gender equality today for a sustainable tomorrow. Gender equality today for a sustainable tomorrow, एक स्थायी कल के लिए आज लैंगिक समानता। इसके अलावा एक और चीज आपको पता होनी चाहिए कि आपका नेशनल वीमेन डे कब मनाया जाता है। नेशनल वीमेन डे यानी कि राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है। नेशनल वीमेन डे आपका कब मनाता है? राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाता है? एक साल का Current Affairs करना होगा पिछले एनटीपीसी सीबीटी टू के लिए एक साल का, तेरह फरवरी। क्यों? क्योंकि तेरह फरवरी को भारत में सरोजनी नायडू जी का जन्मदिन मनाया जाता है। सरोजनी नायडू जी का जन्मदिन मनाया जाता है, ठीक है, हाँ ठीक है। जेंडर इक्वलिटी जो है मैंने अभी आपको बताया था, ये आपका एसडीजी नंबर फाइव है। ये आपका कौन सा है? एसडीजी, एसडीजी नंबर फाइव। अच्छा, एसडीजी नंबर वन कौन सा है? नो पावर्टी, गरीबी नहीं हो। एसडीजी नंबर टू कौन सा है? जीरो हंगर, भूख ना हो। तीन नंबर कौन सा है? ग्रेट हेल्थ यानी कि गुड हेल्थ। एक है नो पावर्टी, दो है जीरो हंगर, तीन है गुड हेल्थ। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति ने कितनी महिलाओं को नारी शक्ति पुरस्कार प्रदान किए? तो 2020 और 2021 दोनों के लिए पुरस्कार प्रदान कर दिए थे एक साथ। 29 पुरस्कार दिए गए थे, 14 2020 के लिए और 14 2021 के लिए, 14 2020 के लिए, 14 2021 के लिए। नारी शक्ति पुरस्कार में नंबर याद रखना ही इंपॉर्टेंट है, 29। और अगर आप और कुछ याद रखना चाहते हैं तो नारी शक्ति पुरस्कार में एक और चीज याद रख लीजिए, क्या? कि मरणोपरांत केवल एक ही व्यक्ति को यह पुरस्कार मिला है, उनका नाम है इला लोध। इला लोध जो है वो त्रिपुरा से संबंधित है और वो प्रसूति विज्ञानी और स्त्री रोग विशेषज्ञ है। तो मरणोपरांत जो पुरस्कार मिला है वो आपका इला लोध को मिला है। जबकि तमिलनाडु की जया मुथु और तेजम्मा, जया मुथु और तेजम्मा तमिलनाडु की हैं, जो टोडा कढ़ाई की कलाकार हैं, उनको दोनों लोगों को कंबाइंड मिला है। इसीलिए चौदह चौदह पुरस्कार अट्ठाईस होने चाहिए, लेकिन दो महिलाओं को एक पुरस्कार दे दिया गया। क्या नाम है उनका? जया मुथु और तेजम्मा। तो ये मिलाकर के एक महिला बढ़ जाती है तो उनतीस पुरस्कार हो जाते हैं, ठीक है।
ठीक है, कुछ चीजें स्किप हो जाती है। देखिए आप सब कुछ नहीं पकड़ सकते, मैंने आपको पहले ही बोला है, आप स्किप करें नहीं, लेकिन आप ये कोशिश करें कवर करने की, लेकिन ऐसा भी ना करें कि उसके लिए परेशान हो। ठीक है, जो इंपॉर्टेंट चीजें उन्हें आप कवर करें। सात से आठ मार्च 2022 को कहां पर इंडिया ग्लोबल फोरम का आयोजन किया गया? इंडिया ग्लोबल फोरम का आयोजन कहां पर किया गया? बेंगलुरु में किया गया। ये इसमें क्या किया गया? इसमें जो छोटे छोटे स्टार्टअप हैं, जो यूनिकॉर्न हैं, जो डेकाकॉर्न है, उनके बारे में बात की गई है। भारत में वर्तमान समय में कुल कितने यूनिकॉर्न हैं? यूनिकॉर्न उन कंपनियों को कहा जाता है जिनका पूरा मार्केट वैल्यू वन बिलियन डॉलर से अधिक हो चुका है, और डेकाकॉर्न उन कंपनियों को कहा जाता है जिनका कुल मार्केट वैल्यू 10 बिलियन डॉलर से अधिक हो चुका है। भारत में यूनिकॉर्न वर्तमान समय में 94 है अकॉर्डिंग टू 25 मार्च 2022। डेकाकॉर्न आपके पास चार है। चार डेकाकॉर्न कौन कौन से हैं? एक है फ्लिपकार्ट, एक कौन सा है? एक है फ्लिपकार्ट। ये पूछा जा सकता है कि कितने डेकाकॉर्न है, चार डेकाकॉर्न है। एक फ्लिपकार्ट है, एक आपका बाईजूस है, एक आपका स्विगी है, और एक आपका है पेटीएम। एक आपका क्या है? पेटीएम। ये चार कंपनियां ऐसी हैं जो डेकाकॉर्न की कैटेगरी में आ गई हैं। ये चार कंपनियां ऐसी हैं जो डेकाकॉर्न की कैटेगरी में आ गई हैं। ठीक है, कर लेंगे। हाँ जी, सफिशिएंट होंगे। अगर अक्टूबर से लेके आप मार्च तक के कर लेते हैं तो वो सफिशिएंट होंगे। ध्यान रखिएगा, इंडिया ग्लोबल फोरम कहां पर आयोजित किया गया? बेंगलुरु में आयोजित किया गया। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में भारत की तेईसवीं महिला ग्रैंड मास्टर कौन बनी है? भारत की तेईसवीं महिला ग्रैंड मास्टर, यहाँ पर वीमेन ग्रैंड मास्टर की बात हो रही है। वर्तमान समय में भारत में कितने ग्रैंड मास्टर हैं? वर्तमान समय में भारत में 73 ग्रैंड मास्टर हैं। तिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं भारत सुब्रमण्यम, शॉर्ट में लिख दिया भारत सुब्रमण्यम। बहत्तरवें कौन है? मित्रवा गुहा। इकहत्तरवें कौन है? संकल्प गुप्ता। सत्तरवें कौन है? आर राजा ऋत्विक। प्रियंका नुटिक्की जो है भारत की तेईसवीं वीमेन ग्रैंड मास्टर है। भारत की पहली वीमेन ग्रैंड मास्टर कौन थी? सुब्रमण्यम विजय लक्ष्मी। सुब्रमण्यम विजया लक्ष्मी भारत की पहली वीमेन ग्रैंड मास्टर थी। दिव्या देशमुख जो है वो भारत की बाईसवीं ग्रैंड मास्टर है। भारत की बाईसवीं वीमेन ग्रैंड मास्टर कौन है? दिव्या देशमुख। दिव्या देशमुख। और वंतिका अग्रवाल जो है वो इक्कीसवीं वीमेन ग्रैंड मास्टर है। वंतिका अग्रवाल, वैसे इतना पुराना पूछेगा नहीं, लेकिन बाई चांस मान लो ये दो ऑप्शन आपको मिल जाए तो आपसे पूछा जाए कि बाईसवीं कौन सी है तो दिव्या देशमुख, इक्कीसवीं कौन सी है वंतिका अग्रवाल, तेईसवीं कौन सी है प्रियंका नुट्टी। ठीक, वीमेन ग्रैंड मास्टर की रेटिंग अलग होती है, ग्रैंड मास्टर की रेटिंग अलग होती है। ठीक है, भारत की पहली ग्रैंड मास्टर जो बनी थी वो कौन बनी थी? कोनेरू हम्पी बनी थी। और भारत की पहली महिला ग्रैंड मास्टर कौन बनी थी? सुब्रमण्यम विजयलक्ष्मी। जबकि भारत के पहले ग्रैंड मास्टर कौन थे? विश्वनाथन आनंद। दूसरे कौन थे? दिव्येंदु बरुआ।
संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा द्वारा सभा का पांचवां सत्र कहां पर आयोजित किया गया? यूएनईए है, यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट असेंबली 5.2, ये एक हाइब्रिड प्रोग्राम आयोजित किया गया था, पूरी तरीके से इसको आयोजित नहीं किया गया। ये कहां पर आयोजित किया गया? ये आपका नैरोबी केन्या में आयोजित किया गया। ये कहां पर आयोजित किया गया? नैरोबी केन्या में, ठीक है, याद रखिएगा। ये कहां पर आयोजित किया गया है? नैरोबी केन्या में। रिलायंस इंडस्ट्रीज ने भारत का सबसे बड़ा व्यापार, वाणिज्य और सांस्कृतिक गंतव्य the Jio world centre world centre खोलने की घोषणा की है। ये कहां पर खोला जाएगा? और यहीं पर 2023 की इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की बैठक होगी। यहीं पर 2023 में इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की बैठक होगी। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की बैठक होगी। ये कहां पर खोला जा रहा है? मुंबई में खोला जा रहा है। रिलायंस इंडस्ट्री की डायरेक्टर और रिलायंस फाउंडेशन की चेयरपर्सन नीता अंबानी ने देश के सबसे बड़े कन्वेंशन सेंटर को खोले जाने की घोषणा की है। 2023 इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की बैठक भी यहीं पर होना प्रस्तावित है, ठीक है, ये याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। फॉर्चून इंडिया 2021 द्वारा जारी रिपोर्ट के मुताबिक भारत की सबसे शक्तिशाली महिला कौन सी है? जिन्होंने लाइक नहीं किया भाई लाइक कर देना सब लोग, और शेयर करते रहो, कम होते चले जा रहे हो। अब हमें क्या पता, नीता अंबानी से पूछो। निर्मला सीतारमण पहले नंबर पे कौन है? निर्मला सीतारमण। दूसरे नंबर पर है नीता अंबानी, तीसरे नंबर पर है सौम्या स्वामीनाथन, चौथे नंबर पर किरण मजूमदार शाह, पांचवें नंबर पर सुचित्रा इला। जबकि विश्व में पहले नंबर पर है मैकेंजी स्कॉट, और पूरे विश्व में फॉर्चून की इस सूची में निर्मला सीतारमण वर्तमान समय में सैंतीसवें नंबर पर है। निर्मला सीतारमण पूरे विश्व में कौन से नंबर पर है? सैंतीसवें नंबर पर। राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के अंतर्गत किस आईआईटी में पेटा स्केल सुपर कंप्यूटर परम गंगा को स्थापित किया गया? परम गंगा किस आईआईटी में लगाया गया? परम गंगा जो लगाया गया है वो आईआईटी रुड़की में लगाया गया। परम गंगा कहां लगाया गया है? आईआईटी रुड़की में। इसके पहले परम प्रवेगम ये कहां पर लगाया गया है? परम प्रवेगम पिछले महीने परम प्रवेगम लगाया गया था, ये कहां पर लगाया गया है? परम प्रवेगम, परम प्रवेगम जो है ये आईआईएससी बेंगलोर में लगाया गया। देश दुनिया का सबसे ताकतवर सुपर कंप्यूटर कौन सा है? फुगाकू। फुगाकू किसके पास है? फुगाकू जापान के पास है। इसकी स्पीड कितनी है? इसकी स्पीड है चार सौ तिरालीस टेराफ्लॉप, पेटाफ्लॉप, चार सौ तिरालीस पेटाफ्लॉप, चार सौ तिरालीस पेटाफ्लॉप। फ्लॉप का पूरा फुल फॉर्म होता है फ्लोटिंग पॉइंट ऑपरेशन। परम गंगा कहाँ लगाया गया? आईआईटी रुड़की में। ध्यान रखिएगा मार्च 2015 में नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन शुरू किया गया था डिजिटल इंडिया, और यह सीडेक के उससे चलाया जा रहा है, जिसके अंतर्गत कई सारे कंप्यूटर आपके अलग-अलग जो भी आपके बड़े-बड़े संस्थान हैं, रिसर्च संस्थान है, वहां पर लगाए जाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, सिमोर्ग जो है वो किस देश का कंप्यूटर है? अभी आ ही जाएगा। नूर टू का सफल परीक्षण किस सैन्य उपग्रह, दूसरा सैन्य उपग्रह, नूर पहला था और नूर टू जो है ये दूसरा सैन्य उपग्रह किस देश ने लॉन्च किया?
हर्षिता कह रही है सर सुपर कंप्यूटर फ्रीज लगता है एकदम, कह सकते हो। शेयर करते रहो, थक गए? हाँ, ईरान नूर टू का सफल परीक्षण किसने किया है? ईरान ने किया। थोड़ा और तेज कराए क्या, बच्चे गिरते चले जा रहे हैं, क्या चाहते हो थोड़ा और तेज कराएं? अगर मैं बातें करूंगा तो टाइम ज्यादा लगेगा, मैं बातें कम कर रहा हूं तो तुम लोग भागते जा रहे हो। तुम लोग को चाहिए होता थोड़ा थोड़ा बीच बीच में मजा भी मिलता रहे, पढ़ाई भी होती रहे। अब एक आदमी पढ़ाए भी इंटरटेन भी करे। दीपक बिष्ट कह रहे सब पहली बार आया है, ठीक है, नहीं ठीक है। ईरान जो है उसके अंतरिक्ष द्वारा दूसरा उपग्रह लॉन्च किया गया है। ईरान का सुपर कंप्यूटर याद रखिएगा, सिमोर्ग जो है वो ईरान का सुपर कंप्यूटर है। ईरान की राजधानी क्या है? तेहरान। अब्दुल्ला खमनेई वर्तमान समय में हेड है। मुद्रा क्या चलती है? रियल। ईरान की मुद्रा क्या चलती है? रियल। लेकिन इसने अपनी मुद्रा बदल ली थी, तोमान कर ली थी। ईरान की मुद्रा अब क्या हो गई है? तोमान। रियाल चलती थी, अब मुद्रा क्या हो गई है? तोमान। आगे बढ़ते हैं। फ्रीडम हाउस की ताजा रिपोर्ट के अनुसार भारत को स्वतंत्र देशों की कैटेगरी में किस कैटेगरी में वर्गीकृत किया गया है? रीजनिंग की क्लास मंडे या ट्यूसडे से शुरू हो जाएगी। जो लोग आते जा रहे हैं भाई लाइक करते जाएं फटाफट तरीके से। पार्शियली फ्री यानी कि भारत जो है वह पूरी तरीके से स्वतंत्र नहीं रहा है। पूरी तरीके से जो स्वतंत्र देश माना गया है, is India partially free, Freedom House की रिपोर्ट है। भारत में स्वतंत्रता कम होती चली जा रही है। तो फिलहाल इस रिपोर्ट के अनुसार नॉर्वे, डेनमार्क और स्वीडन को स्वतंत्र माना गया है और अन्य कई देशों को भी स्वतंत्र माना गया है, जबकि सूडान, सोमालिया, सीरिया और सऊदी अरब सबसे कम स्वतंत्र वाले देश हैं। सूडान को 100 में से एक स्कोर मिला है, यानी सबसे नीचे वही है। बात की जाए तो पाकिस्तान और श्रीलंका स्कोर सैंतीस सौ पचपन है, भारत का स्कोर 100 में से छाछठ है। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो जिसकी रैंकिंग, जिसके स्कोर कम है वो कम स्वतंत्र है। तो पाकिस्तान और श्रीलंका भारत से कम स्वतंत्र हैं। फिलहाल भारत को यहाँ पर पार्शली फ्री घोषित किया गया है, नॉर्वे को पूरी तरीके से स्वतंत्र घोषित किया गया है। आगे 2022 के अंतर्राष्ट्रीय महिला साहस पुरस्कार के लिए निम्न में से किसे चुना गया है? रिजवाना हसन, प्राजक्ता कोली, सुस्मिता सेन या नवदीप कौर। तो अंतर्राष्ट्रीय महिला साहस पुरस्कार के लिए जो सम्मानित किए गए हैं, की गई हैं, वो है बांग्लादेश की रिजवाना हसन। वो कौन है? वो है बांग्लादेश की रिजवाना हसन। बांग्लादेश की रिजवाना हसन। बांग्लादेश पिछली बार ये अवार्ड किसको गया था? 2021 वाला, 2021 वाला गया था कौशल्या शंकर को, केरला की थी कौशल्या शंकर को। ये लोग कैसे ढूंढ लेते हैं कि मतलब इनको अवार्ड देना है? जैसे मान लो केरल में उन्होंने बहुत बहादुरी दिखाई, तो ये लोग कैसे ढूंढते होंगे?
कैसे ढूंढते होंगे? वोटिंग के जरिए, है ना। सोशल मीडिया पे वोटिंग कराते हैं, बहुत सारे रिकमेंडेशन मांगते हैं कि भाई आप रिकमेंड करिए कि आपको हिसाब से कौन सा बहादुरी का काम हुआ है, फिर उस घटनाओं को देखा जाता है, फिर ये पता लगाया जाता है, ठीक है। तो पिछली बार कौशल्या शंकर, इस बार रिजवाना हसन बांग्लादेश की। बांग्लादेश पर्यावरण वकील रिजवाना हसन को अंतर्राष्ट्रीय महिला साहस पुरस्कार के लिए चुना गया है और 12 महिलाएं इसमें चुनी गई हैं, उनमें से आपकी रिजवाना हसन भी रहेंगी। इनको 2012 में रैमन मैग्सेसे पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। 2012 में रैमन मैग्सेसे पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। काहिरा में आयोजित आईएसएसएफ विश्व कप में भारत ने कुल कितने पदक जीते? ये मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले जब सौरभ चौधरी वाला बताया था तो उसमें बता दिया था। तो कितने पदक जीते हैं? भारत ने 7 पदक जीते हैं, 4 स्वर्ण, 2 सिल्वर, 1 ब्रॉन्ज, 4 गोल्ड, 2 सिल्वर, 1 ब्रॉन्ज, 7 पदक जीते हैं। और इस तरीके से काहिरा में आयोजित प्रतियोगिता में भारत में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। इंटरनेशनल स्पोर्ट्स शूटिंग फेडरेशन विश्व कप में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। ये कहां पर हो रहा था? कहां पर हो रहा था? काहिरा, मिस्र की राजधानी काहिरा में आयोजित हो रहा था। एफएटीएफ के अगले अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Next chairman of FATF. अब बात कर लेंगे हम लोग एफएटीएफ की। अब बात कर लेंगे हम लोग एफएटीएफ की। एफएटीएफ का मुख्यालय कहां पर है? पेरिस, फ्रांस में, ठीक है। एफएटीएफ का मुख्यालय कहां पर है? पेरिस, फ्रांस में। और वर्तमान समय में इसके हेड बनाए गए हैं टी राजा कुमार। टी राजा कुमार किस देश से आते हैं? टी राजा कुमार आते हैं सिंगापुर से। किससे आते हैं? सिंगापुर से। ये किसकी जगह लेंगे? मार्कस प्लेयर की जगह लेंगे। मार्कस प्लेयर जो है उनका कार्यकाल अभी हाल ही में समाप्त होने वाला है। किसकी जगह लेने वाले हैं? मार्कस प्लेयर की जगह लेने वाले हैं। अभी हाल ही में किस देश को ग्रे लिस्ट में डाल दिया एफएटीएफ ने? यूएई को, ठीक है। यूएई को अभी हाल ही में ग्रे लिस्ट में डाल दिया था। आगे, हाल ही में युन सुक ओल को किस देश का नया राष्ट्रपति चुना गया है? पढ़ाते पढ़ाते याद रहता है यार, मतलब मेरा काम ही यही है सुबह से लेकर शाम तक यही करना, इधर पढ़ना, उधर पढ़ना, उधर पढ़ना, है ना। चश्मे का नंबर लगातार बढ़ रहा है तो कुछ ना कुछ तो आएगा ही अंदर, दिमाग में तो जाएगा ही। राइट आंसर है साउथ कोरिया। साउथ कोरिया की राजधानी सियोल, साउथ कोरिया की मुद्रा वॉन। साउथ कोरिया की राजधानी सियोल, साउथ कोरिया की मुद्रा वॉन, ठीक है। तो किस देश का नया राष्ट्रपति चुना गया है? यहाँ का चुना गया। अच्छा एक और याद, दो तीन और पूछ लेता हूं क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है। डैम प्रोनेना मेंशन, इन्हें किस देश की महिला राष्ट्रपति, पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में चुना गया? डैम प्रोनेला मैशन किस देश की राष्ट्रपति चुना गया है? मैगडालेना अंडरसन।
मग, क्या लिख रहा हूं मैं, मैग डालेना अंडरसन, मैगडालेना अंडरसन, इन्हें किस का चुना गया है? तो ये चुनी गई है बारबाडोस की। ये कहाँ की चुनी गई है? बारबाडोस। बारबाडोस की राजधानी ब्रिज टाउन। मैगडालेना एंडरसन स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री चुनी गई है। स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री चुनी गई है। सायमोरा कास्त्रो, सायमोरा कास्त्रो, सायमोरा कास्त्रो किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई? होंडुरस की। होंडुरस की पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई। ठीक है, और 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 भी बहुत है, याद कर सकते हैं। ठीक, नजरिया बदले चश्मा नहीं, वाह, लो आ गई कातालीना नोवाक। कातालीना नोवाक किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में चुनी गई? ये किसी पार्टी से नहीं है, निर्दलीय चुनी गई। प्रेसिडेंट के रूप में किस देश की महिला राष्ट्रपति के रूप में चुनी गई? हंगरी। ठीक है, अच्छा अभी हाल ही में हंगरी के प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया? दोनों बदल गए हैं, प्रधानमंत्री और ये प्रेसिडेंट है, राष्ट्रपति है। प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया? हंगरी के प्रधानमंत्री, हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट। प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया? विक्टर ओबार्न को। विक्टर ओबार्न को, विक्टर ओबार्न को। ठीक है, याद रखिए। निम्न में से किस खिलाड़ी को मार्च 2022 में World Golf Hall of Fame में शामिल किया गया? World Golf Hall of Fame में शामिल किया गया किसको? तो ये है टाइगर वुड। अब गोल्फ की बात खिलेगी छिड़ेगी तो टाइगर वुड का ही नाम आएगा, बाकी तो कोई आएगा नहीं। ठीक है, गौरव अग्निहोत्री ध्यान दीजिए, मतलब यूक्रेन के पीएम तो याद नहीं है, बस राष्ट्रपति आजकल याद है, Vladimir Zelensky. Skoch state governance ranking में किस राज्य ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? स्कॉच भारत का एक प्रमुख थिंक टैंक संस्था है जो भारत के लिए कई सारे आंकड़े जुटाता है और रैंकिंग जारी करता है। इसमें प्रथम स्थान गवर्नेंस की रैंकिंग में किसको मिला? गवर्नेंस की रैंकिंग में प्रथम स्थान किसको मिला? एपी, आंध्र प्रदेश को। इस लिस्ट को ध्यान से देखिए, इसमें पहले नंबर पर आंध्र प्रदेश के आ रहे हैं विश्व मोहन, वाईएसआर जगनमोहन रेड्डी, वेस्ट बंगाल की ममता बनर्जी, फिर उड़ीसा। तो पहले तीन याद रखिए, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा। आंध्र प्रदेश और वेस्ट बंगाल, उड़ीसा। यूपी में जो यूपी का नंबर है वो सातवें नंबर पर है, यूपी सातवें नंबर पर है। आंध्र प्रदेश सरकार ने एक बार फिर से स्कॉच स्टेट गवर्नेंस रैंकिंग में शीर्ष स्थान हासिल किया है। पश्चिम बंगाल दूसरे स्थान पर है, उड़ीसा तीसरे स्थान पर, गुजरात चौथे स्थान पर, महाराष्ट्र पांचवें स्थान पर, तेलंगाना छठे स्थान पर है। आंध्र प्रदेश ने पुलिस सुरक्षा, कृषि, जिला प्रशासन और ग्रामीण विकास में भी शीर्ष स्थान हासिल किया है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश शासन गवर्नेंस में, जबकि परिवहन में आंध्र प्रदेश पश्चिम बंगाल और महाराष्ट्र के बाद तीसरे नंबर पर है। पश्चिम बंगाल और उड़ीसा को क्रमशः दूसरा और तीसरा स्थान मिला है, जबकि गुजरात और महाराष्ट्र को क्रमशः चौथा और पांचवा स्थान मिला है। तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और असम, हिमाचल को परफॉर्मर घोषित किया गया है, जबकि बिहार, हरियाणा, जम्मू और कश्मीर, छत्तीसगढ़ और राजस्थान को कैचिंग अप श्रेणी में रखा गया है। स्कॉच ग्रुप भारत का प्रमुख थिंक टैंक है। तो बस उतना नहीं याद रखना है, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा ये याद रखना है। हाल ही में वीडेम इंस्टीट्यूट द्वारा लिबरल डेमोक्रेसी इंडेक्स जारी किया गया, इसमें भारत की रैंकिंग कितनी रही? लिबरल डेमोक्रेसी इंडेक्स किस चीज की आपको ग्रुप आ, किस चीज की मैराथन चाहिए? रीजनिंग की मैराथन अभी मत लगवाओ मेरी। अब प्रीवियस मैसेज कैसे रीड करें, तुम लोग का बड़ा वो रहता है कि सर मैंने आपसे ऑफलाइन पढ़ा है, अच्छी बात, तब कैसा लगा था जब ऑफलाइन पढ़ा था, तब कैसा लगा था और अब कैसा लग रहा, परिवर्तन आ गया क्या? दुबला हो गया हो ना पहले से, क्यों गौरव? चलिए फिलहाल राइट आंसर है 95। जब ऑफलाइन वाले बच्चे आते हैं तो थोड़ा सा अच्छा लगता है, थोड़ा सा अपनत्व तो लगता है। कब तक क्लास चलेगी? जब तक मेरा मन करेगा। बाल कम हो गए हैं, बाल भी कम हो गए हैं, सब कुछ कम हो रहा है धीरे धीरे, अब खत्म ही हूं मैं, अभी नहीं, अभी चलूंगा कम चालीस साल। स्वीडन के वीडेम इंस्टीट्यूट ने democracy report autocratization changing nature शीर्षक से अपनी रिपोर्ट, नवीनतम रिपोर्ट जारी की। इसमें दो इंडेक्स हैं, ध्यान से देखिएगा। एक सौ उन्यासी देशों के इंडेक्स में भारत लिबरल डेमोक्रेसी में तिरानवे नंबर, स्वीडन इसमें क्या है, टॉप पर। इसके अलावा एक और इंडेक्स है इलेक्टोरल डेमोक्रेसी इंडेक्स में भारत सौवें स्थान पर आ गया है, और डेलिबरेटिव कंपोनेंट इंडेक्स ये तो छोड़ सकते हो एक सौ दोवां। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी यानी कि चुनावी निरंकुशता आ गई है। चुनावी निरंकुशता का मतलब यह है कि भारत में एक पार्टी का बोलबाला हो रहा है। आगे, जलवायु बल अंटार्कटिका अभियान में भारत का प्रतिनिधित्व करने का लिए किसे नामित किया गया है? नहीं, साढ़े दस तक खत्म हो जाएगा, परेशान मत हो, साढ़े दस तक खत्म हो जाएगी। तो ये है आरुषि वर्मा। सर ये क्या पूछ रहे हैं आप, इसको समझते हैं। देखिए 2041 जलवायु बल अंटार्कटिका अभियान जो है वो एक व्यक्ति है रॉबर्ट सॉन। रॉबर्ट सॉन जो है ये नॉर्थ पोल और साउथ पोल दोनों पोलों की यात्रा करने वाले पहले व्यक्ति हैं, यानी जो नॉर्थ पोल पे भी गए और साउथ पोल पे गए। जबकि नॉर्थ पोल पर यानी उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला सबसे पहला व्यक्ति रॉबर्ट पियरे था, जबकि साउथ पोल पर सबसे पहले पहुंचने वाला व्यक्ति रॉबर्ट अल्बर्ट था। यहां पर इन्होंने क्या किया है कि ये नॉर्थ पोल और साउथ पोल को बचाना चाहते हैं, तो इन्होंने एक कार्यबल का गठन किया है जिसे बोला जा रहा है 2041 2041 जलवायु बल अंटार्कटिका, यानी कि क्लाइम 2014 क्लाइमेट फोर्स बोला जा रहा है। इसके लिए आप ये सबको साउथ पोल और नॉर्थ पोल के बारे में जागरूकता करने के लिए अलग अलग देशों से लोगों को बुलाते हैं। इस बार इन्होंने किसको सेलेक्ट किया है? आरुषि वर्मा को सेलेक्ट किया है। तो राष्ट्रीय स्तर की निशानेबाज और दिल्ली की रहने वाली पर्यावरणविद आरुषि वर्मा को 2041 जलवायु बल अंटार्कटिका अभियान में भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए चुना गया है, जो मार्च 2022 में आयोजित होने वाली है। इसके अलावा याद रखिएगा एक और नाम, एक ब्रिटिश ऑफिसर हैं और भारतीय मूल की हैं, इनका नाम है हरप्रीत चांडी। हरप्रीत चांडी जो है ये पहली वीमेन रही इन कलर, इन कलर मतलब अश्वेत महिला रही, जिन्होंने अकेले आपका साउथ पोल की यात्रा की। कि, किस पोल की यात्रा की? साउथ पोल की यात्रा की हरप्रीत चांडी। ठीक है, हरप्रीत चांडी अकेले। विधानसभा चुनाव 2022 में भारतीय जनता पार्टी ने कितने राज्यों में जीत दर्ज की है? तो पांच राज्यों में चुनाव हुए थे, पांच में से चार में भारतीय जनता पार्टी ने जीत दर्ज की है, जबकि एक राज्य पंजाब में आपका आम आदमी पार्टी को जीत हासिल हुई है। ध्यान रखेंगे, खासकर आप जिस स्टेट से हैं, अगर आप यूपी से हैं तो यहां की टोटल सीटें आपको जरूर पता होनी चाहिए। 403 सीटें थी जहां पर चुनाव हुए, जिसमें से भारतीय जनता पार्टी को 255 सीटें मिली है। ठीक, उत्तराखंड में 70 सीटों में से 47 सीटें भारतीय जनता पार्टी को मिली हैं। पंजाब में 117 सीटों में से आम आदमी पार्टी को बानवे सीटें मिली हैं। गोवा में 40 सीटों में से 20 सीटें बीजेपी को मिली हैं। इसके अलावा मणिपुर की अगर बात की जाए तो 60 में से 32 सीटें बीजेपी को मिली। तो किन पांच राज्यों में चुनाव हुए ये नाम याद रखें। कौन कौन से पांच राज्यों में चुनाव हुए? उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा, पंजाब, मणिपुर। भारतीय बीमा विनियामक एवं विकास प्राधिकरण, the insurance regulatory and development authority of India, जिसे हम इरडा के नाम से भी जानते हैं, इरडा के वर्तमान समय में हेड कौन चुने गए हैं? इरडा का गठन 1999 में किया गया था और वर्तमान समय में इसके जो हेड चुने गए हैं वो हैं देबाशीष पांडा, जो आपके पूर्व वित्त सचिव रहे हैं। देबाशीष पांडा को अभी हाल ही में इरडा का हेड बना दिया गया है। इरडा से जुड़ा हुआ एक छोटा सा प्रश्न, इरडा का मुख्यालय कहां पर है? इरडा का मुख्यालय कहां पर है? ऑप्शन देता हूं, Mumbai, Delhi, Hyderabad, Lucknow. Very good Sunny Kumar, Hyderabad, शाबाश। इरडा का मुख्यालय हैदराबाद है, कंफ्यूज मत होइएगा। ऐसे सवाल जब आते हैं तो हम लोग अक्सर लखनऊ, दिल्ली, मुंबई लगा देते हैं, लेकिन राइट आंसर इसका हैदराबाद है।
डिजिटलीकृत भूमि दस्तावेजों को दरवाजे की डिलीवरी पर सुविधा, यानी डोर स्टेप डिलीवरी मिलेगी। आपके जमीन के कागजात अगर आप चाहें तो उन्हें घर पर भी मंगा सकते हैं, जैसे आप जोमेटो ऑर्डर करते हैं वैसे आप घर के कागजात ऑर्डर कर सकते हैं। ये किस राज्य ने शुरू किया है? तो आपको जानकर हैरानी होगी कि ये शुरू किया है बिहार ने। बिहार के वर्तमान समय में गवर्नर कौन है? बिहार के वर्तमान समय में गवर्नर कौन है? चीफ मिनिस्टर तो आपको पता ही होगा, नीतीश कुमार है। बिहार के वर्तमान समय में गवर्नर कौन है? तो ये भी बिहार ने शुरू किया है कि आपके भूमि दस्तावेज की डोर स्टेप डिलीवरी होगी और बिहार देश का पहला ऐसा राज्य होगा जहां लोगों को डिजिटलीकृत भूमि के दस्तावेजों की दरवाजे पर डिलीवरी की सुविधा मिलेगी। फागू चौहान, वेरी गुड। मंगू भाई छगन भाई पटेल, ये किस राज्य के गवर्नर है? मंगू भाई छगन भाई पटेल, हरी भाई मंगू भाई छगन भाई पटेल। कल वाली क्लास का पीडीएफ अभी दिया नहीं है, बाबू देसी डांस दे देंगे, अभी दे देंगे, दे देंगे थोड़ी देर, भूल गया था मैं, आज मैं काफी बिजी रहा हूं। तुम कहोगे सर बिजी कहाँ रहता है, सुबह साढ़े पांच बजे से करंट में पढ़ा रहा, अभी अभी तक मतलब बैठने का मौका नहीं मिला। Right answer is Mithali Raj. तो ये तो हम लोग ने कर ही लिया था कि सबसे ज्यादा कप्तानी करने वाली महिला क्रिकेटर कौन बनी है? मिताली राज। मिताली राज ने 24 महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप मैचों में कप्तानी कर ली है, जिसमें से 14 में जीत हासिल की है और 6 विश्व कप में भाग लेने वाली दुनिया की पहली और ओवरऑल तीसरी क्रिकेटर है सचिन तेंदुलकर और जावेद मियांदाद के बाद। अंतरराष्ट्रीय गणित दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? अंतरराष्ट्रीय गणित दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? अंतरराष्ट्रीय गणित दिवस प्रतिवर्ष 14 मार्च को मनाया जाता है। 14 मार्च का मतलब 14 और 3, इसको आप लिख सकते हैं 3.14, क्योंकि ये पाई की वैल्यू होती है तो पाई डे के रूप में भी इसे मनाया जाता है। अच्छा ये बताओ पाई की खोज किसने की थी? पाई की खोज किसने की थी? इसके अलावा एक और डे होता है इसको लेकर के, pi approximation day. Pi approximation day, pi approximation day भी याद करना काफी आसान है। 22 लिख लीजिए और 7 लिख लीजिए, 22/7 होता है ना, तो 22 जुलाई को पाई अप्रोक्सीमेशन डे मनाया जाता है। ये अंतरराष्ट्रीय पाई डे। पाई की खोज किसने की थी? वाह, आर्यभट्ट, रामानुजन, क्या बात है, आर्किमिडीज ने की थी। पाई की खोज किसने की है? आर्किमिडीज ने की है। ठीक है, पाई की खोज किसने की थी? आर्किमिडीज ने की थी। ठीक, अच्छा इसके अलावा एक नेशनल मैथमेटिक्स डे भी मनाते हैं हम लोग, राष्ट्रीय गणित दिवस भी मनाते हैं, नेशनल मैथमेटिक्स डे भी मनाते हैं। ये कब मनाते हैं? ये ये अब तुम सही पकड़े हो, रामानुजम के जन्मदिन पर, एकदम सही पकड़े हैं। नेशनल मैथमेटिक्स डे मनाते हैं रामानुजम के जन्मदिन पर, और ये कब मनाते हैं? 22 दिसंबर को। ये कब मनाते हैं? 22 दिसंबर को, रामानुजम के जन्मदिन पर 22 दिसंबर को। ठीक है, और इस बार रामानुजन अवार्ड किसको मिला है? नीना गुप्ता को। इस बार रामानुजन अवार्ड किसको मिला है? नीना गुप्ता को।
तो हर साल 14 मार्च को दुनिया के अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस मनाती है। अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस 2022 का विषय है mathematics does one. Mathematics does one यानी कि मैथमेटिक्स डज वन, ये हमें यूनाइट करता है। नेशनल मैथमेटिक्स डे हर साल 22 दिसंबर को मनाया जाता है। आगे मार्च 2022 में चिली की सबसे युवा राष्ट्रपति कौन बने? गैब्रियल बोरिक जो है वो चिली के सबसे युवा राष्ट्रपति बने हैं। और वर्तमान समय में अगर देखा जाए तो जियाकोमो सिमोनचिनी, जियाकोमो सेमेंसिनी ये सैन मरीनो के राष्ट्रपति हैं। वर्तमान समय में 27 साल के हैं और ये किसी भी राष्ट्र के सबसे वर्तमान समय में सबसे कम उम्र के राष्ट्र मतलब राष्ट्राध्यक्ष हैं। इसके बाद गैब्रियल बोरिक का नाम आएगा जो दूसरे नंबर पर है। तीसरे नंबर पर भारत की पूरे विश्व की सबसे कम उम्र में आपकी प्राइम मिनिस्टर बनने वाली जो महिला है वो 36 साल की सना मारिन जो फिनलैंड की प्रधानमंत्री है। सना मारिन जो है वो फिनलैंड की प्रधानमंत्री है, याद रखिएगा। 13 मार्च को जर्मन ओपन 2022 में भारत के लक्ष्य सेन ने रजत पदक जीता। वह किस खेल से संबंधित है? वह किस खेल से संबंधित है? वह आपका बैडमिंटन से संबंधित। साफ साफ दिख रहा है बैडमिंटन लिया हुआ है, है ना। तो जर्मन ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में भारत के लक्ष्य सेन ने रजत पदक जीता। आगे बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का मुख्यालय कहां पर है? मलेशिया, कुआलालंपुर में। ऑल इंडिया भारत में बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष कौन है? बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष एक बार फिर से हिमंत बिस्वा शर्मा असम के मुख्यमंत्री चुने गए हैं, वो अभी आगे आ ही जाएगा। डिजिटल शॉपिंग क्षेत्र में वैश्विक निवेश हासिल करने के मामले में भारत कौन से नंबर पर है? डिजिटल शॉपिंग क्षेत्र में वैश्विक निवेश हासिल करने के मामले में भारत कौन से नंबर पर है? भैया जिन्होंने लाइक नहीं किया लाइक कर दो भाई। सर अपना नाम जरूर बता दीजिए, मेरा नाम नहीं पता तुम्हें। What is in name, नाम में क्या रखा। तो भारत कौन से नंबर पर है? भारत इसमें दूसरे नंबर पर है, यानी कि डिजिटल ई कॉमर्स के क्षेत्र में भारत तेजी से उभर रहा है। अमेरिका पहले नंबर पर है, भारत दूसरे नंबर पर। अमेरिका पहले नंबर पर है, भारत दूसरे नंबर पर है। तो डील रूम डॉट कॉम निवेश आंकड़ों के मुताबिक लंदन एंड पार्टनर्स के विश्लेषण के अनुसार भारत डिजिटल खरीदारी या शॉपिंग के क्षेत्र में कंपनियों के लिए वैश्विक उद्यम पूंजी निवेश का दूसरा सबसे बड़ा केंद्र बनकर उभरा है। इसमें अमेरिका के बाद भारत दूसरे स्थान पर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 12 मार्च 2022 को कहां पर 11वें खेल महाकुंभ का उद्घाटन किया?
ग्यारहवें खेल महाकुंभ का उद्घाटन कहां पर किया गया? अहमदाबाद। कहां पर किया गया? अहमदाबाद। कौन सा संस्करण है? ग्यारहवां। इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिए। खेल महाकुंभ जो 2010 में शुरू हुए थे, तत्कालीन सीएम नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में गुजरात में 16 खेल और एक तेरह लाख प्रतियोगियों के साथ शुरू हुआ था। अब 36 सामान्य खेल और 26 पैरा स्पोर्ट्स में शामिल है। ग्यारहवें खेल महाकुंभ के लिए 45 लाख से अधिक खिलाड़ियों ने पंजीकरण कराया है। बाप रे, 45 लाख, जलवा है मोदी जी का। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते। हिंदी का अनुदित उपन्यास अंतरराष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया है, वह किसकी मूल रचना? तो पहले तो ये बताओ कि इस बार का बुकर प्राइज किसको गया था? बुकर प्राइज 2021। फिर मुझे ये बताओ कि बुकर इंटरनेशनल प्राइज किसको गया था 2021। फिर हम लोग इसके बारे में बात करेंगे। तो बुकर प्राइज गया था आपका डेमन गलगुट को। किसको गया था? डेमन गलगुट को। डेमन गलगुट को। डेमन गलगुट किस पुस्तक के लिए? द प्रॉमिस के लिए। ये अंग्रेजी में लिखी हुई पुस्तकों को दिया जाता है, लेकिन जो बुकर इंटरनेशनल प्राइज होता है वो किसी और भाषा में लिखा जाता है और उसको अनुवाद किया जाता है अंग्रेजी में। तो ये गया था डेविड डियोप को। ये किसको गया था? डेविड डियोप को। At night all blood is black के लिए। At night all blood is black के लिए। At night all blood is black के लिए। ठीक है। अच्छा, डगलस स्टुअर्ट को दिया गया था 2020 का। यहां पर जो बुकर पुरस्कार के लिए चुना गया है वो गीतांजलि श्री की पुस्तक चुनी गई है और उनकी पुस्तक का नाम है टॉम्ब ऑफ सैंड। उनकी पुस्तक का नाम क्या है? टॉम्ब ऑफ सैंड, रेत समाधि। उनकी पुस्तक का नाम क्या है? टॉम्ब ऑफ सैंड, रेत समाधि। ठीक है, ठीक। 2020 का गया है बुकर प्राइज डगलस स्टुअर्ट को सग्गी बेन के लिए, तो वो अब कोई मतलब नहीं क्योंकि 2021 हो चुका है, 2021 ये हो गया। ठीक, दोनों अलग होते हैं, बुकर प्राइज अलग होता है, बुकर इंटरनेशनल प्राइज अलग होता है। बुकर अंग्रेजी में लिखे हुए उपन्यास को मिलता है, बुकर इंटरनेशनल किसी और भाषा में लिखे हुए उपन्यास का जब अंग्रेजी में अनुवाद हो जाता है तो उसको मिलता है। ठीक, रेत समाधि हिंदी में लिखा गया है, इसको अंग्रेजी में कन्वर्ट किया गया है, तो इस वजह से इसको मिलेगा। तो गीतांजलि श्री की हिंदी भाषा से अंग्रेजी भाषा में अनुवादित उपन्यास टॉम्ब ऑफ सैंड को विश्व की उन तेरह पुस्तकों में शामिल किया गया है जिसे अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार की संक्षिप्त सूची में शामिल किया गया। 2022 के लिए चयनित पुस्तक की घोषणा 7 अप्रैल को लंदन के बुक फेयर में और विजेता का ऐलान 26 मई को लंदन में एक समारोह में किया जाएगा।
बीआईएस प्रमाणन प्राप्त करने वाली दुनिया की पहली लैब निर्माण कंपनी कौन सी बन गई है? लैब मतलब linear alkyl alkyl benzene, linear alkyl benzene, linear alkyl benzene. तो लीनियर एल्काइल बेंजीन की दुनिया की एकमात्र उत्पादक कंपनी कौन बन गई है? Tamil Nadu petro products limited. Tamil Nadu petro product limited रसायन और उर्वरक मंत्रालय के रसायन और पेट्रोकेमिकल विभाग से भारतीय मानक ब्यूरो प्रमाणन प्राप्त करने वाली दुनिया की पहली लीनियर एल्काइल बेंजीन निर्माण कंपनी बन गई है। प्रमाण पत्र लीनियर एल्काइल बेंजीन आदेश 2021 की आवश्यकता के अनुरूप है। ठीक है, तो एकमात्र यही एक कंपनी ऐसी है जो बीआईएस का हॉलमार्क के साथ इसको बेच पाएगी, लीनियर एल्काइल बेंजीन को। ठीक है, bureau of Indian standard, bureau of Indian standard, BIS का फुल फॉर्म है bureau of Indian standard. Test cricket में कपिल देव का रिकॉर्ड तोड़ 28 गेंदों में अर्धशतक लगाने वाले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए? 28 गेंदों में अर्धशतक बनाने वाले। लेट हो गए थोड़ा, थोड़ा नहीं बेटा बहुत लेट हो, एक घंटा लेट हो पूरा। एक बार लाइक कर देना सभी लोग जिन्होंने लाइक नहीं किया, और शेयर करते रहो भाई, थोड़ा ताकत से शेयर करोगे तो डेढ़ दो सौ अभी हो जाएगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऋषभ पंत। तुम लोग अपना खाते पीते रहो। ऋषभ पंत, राइट आंसर क्या है? ऋषभ पंत। 28 गेंदों में अर्धशतक जड़ दिया इन्होंने टेस्ट क्रिकेट में, दूसरी पारी में। श्रीलंका के खिलाफ डे नाइट मैच के दूसरे दिन कपिल देव के सबसे तेज टेस्ट अर्धशतक के 40 साल पुराने रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। उन्होंने दूसरी पारी के बयालीसवें ओवर में 28 गेंदों में अपना शतक पूरा किया। उन्नीस सौ बयासी में कपिल देव ने पाकिस्तान के खिलाफ 30 गेंदों में अर्धशतक बनाया था। किस राज्य सरकार ने पहली बार अपनी वार्षिक वित्तीय योजना के लिए के रूप में बाल बजट भी पेश किया? बच्चों के लिए भी बजट पेश किया। किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? मध्य प्रदेश ने। किसने शुरू किया है? मध्य प्रदेश ने। तो मध्य प्रदेश सरकार ने पहली बार अपने वार्षिक वित्तीय योजना के हिस्से के रूप में बाल बजट भी पेश किया है। तो मैं पूछ रहा था कि मंगू भाई छगन भाई पटेल किस राज्य के गवर्नर है ना, बताओ। मध्य प्रदेश, ठीक है, के गवर्नर कौन है? मंगू भाई छगन भाई पटेल। आगे बढ़ते हैं। विश्व उपभोक्ता दिवस अधिकार दिवस यानी कि वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे प्रतिवर्ष कब आयोजित किया जाता है? वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे प्रतिवर्ष कब आयोजित किया जाता है? 15 मार्च को। ध्यान रखिएगा ये विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस है, नेशनल कंज्यूमर राइट डे अलग डेट को आयोजित किया जाएगा, 15 मार्च याद रखिएगा। इस बार इसकी थीम रही है फेयर डिजिटल फाइनेंस। इसकी थीम क्या रही है 2022 के लिए, थीम नोट कर लेना इसकी, इसकी पूछी जा सकती है। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस जो है जॉन एफ कैनेडी से प्रेरित था, जिन्होंने 15 मार्च उन्नीस सौ बासठ को अमेरिकी कांग्रेस को एक विशेष संदेश भेजा था और उन्होंने कहा था कि यार उपभोक्ताओं के बारे में भी बातचीत किया करो। जागो ग्राहक जागो, हर साल 24 दिसंबर को नेशनल कंज्यूमर डे मनाते हैं। हर साल 24 दिसंबर को नेशनल कंज्यूमर डे मनाते हैं, जहां पर छह अधिकारों की रक्षा की बात की जाती है। कितने अधिकारों की रक्षा की बात की जाती है? छह अधिकारों की रक्षा की बातचीत की जाती है। ठीक है। अच्छा, वर्तमान समय में आपके कंज्यूमर मंत्री कौन है, कंज्यूमर मिनिस्टर कौन है? इसके अलावा एक बात और याद रखिएगा, वर्ल्ड कॉन्टैक्ट डे यानी कि विश्व संपर्क दिवस, बाहरी एलियनों से संपर्क करने का जो डे है वो भी 15 मार्च को ही मनाया जाता है। नहीं एलियन जादू आएगा जादू, तो वो डे भी आपका 15 मार्च को मनाया जाता है, विश्व संपर्क दिवस। ठीक, पीयूष गोयल जो है वर्तमान समय में उपभोक्ता मामलों के मंत्री हैं, सही बात है। 13 मार्च को आयोजित बाफ्टा अवार्ड 2022 में लीडिंग एक्टर अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो लीडिंग एक्टर अवार्ड से सम्मानित किए गए विल स्मिथ। भाई साहब इन्होंने थप्पड़बाजी कर दी थी ऑस्कर में। फिलहाल बात कर लेते हैं बाफ्टा अवार्ड्स की। तो बाफ्टा अवार्ड की बात की जाए तो बेस्ट फिल्म गया द पावर ऑफ डॉग को, आउटस्टैंडिंग ब्रिटिश फिल्म बनी बेलफास्ट, बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड गया जेन कैंपेन को for film power of the dog के लिए, लीडिंग एक्टर का अवार्ड गया विल स्मिथ को किंग रिचर्ड के लिए, लीडिंग एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया जोना स्कालन आफ्टर लव के लिए, supporting actor Troy Kotsur CODA के लिए, supporting actress Ariana DeBose West Side Story. BAFTA में सिर्फ और सिर्फ best film, best actor, best actress याद रखिए और बेस्ट डायरेक्टर याद रखिए, बाफ्टा में केवल इतना है। गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2021 की भी घोषणा हुई थी एक महीने पहले लगभग। इसमें भी बेस्ट एक्टर का अवार्ड विल स्मिथ को मिला था, बेस्ट फिल्म का award the power of dog को मिला था, लेकिन बेस्ट अभिनेत्री यानी बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड निकोल किडमैन को दिया गया था, जबकि बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड इनको ही गया था जेन कैंपियन को, जेन कैंपियन को ही बेस्ट डायरेक्टर अवार्ड दिया गया था। आगे मार्च 2022 को भारत के प्रदीप कुमार रावत को किस देश में नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया? प्रदीप कुमार रावत को किस देश में नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया? तो प्रदीप कुमार रावत को चाइना में नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया था। अभी इससे पहले वो नीदरलैंड में थे। वर्तमान समय में नीदरलैंड में जो भारत की राजदूत है वो है रीनत सिंह सिंधु। वर्तमान समय में नीदरलैंड में भारत की जो राजदूत हैं वो कौन है? रीनत सिंह सिंधु, रीनत सिंह सिंधु। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। टाटा समूह में एयर इंडिया का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? थोड़ा सा फास्ट करते हैं हम। टाटा समूह ने एयर इंडिया का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? थोड़ा सा तेज करते हैं हम, देखते हैं बच्चे पढ़ेंगे उससे कि नहीं।
ठीक है, तो ये है आपके एन चंद्रशेखरन, एन चंद्रशेखरन। आगे बढ़ते, भारत के दूसरे सबसे बड़े तेल और गैस उत्पादक ऑयल इंडिया लिमिटेड के हेड कौन बनाए गए हैं? ऑयल इंडिया लिमिटेड के हेड रंजीत रथ। कौन बनाए गए हैं? रंजीत रथ। समीरन गुप्ता हम लोगों ने देख लिया, ट्विटर के सीईओ हैं। अजय भूषण पांडे आपके वित्त सचिव हैं। नटराजन एन चंद्रशेखर एयर इंडिया के हो गए। ऑयल इंडिया लिमिटेड का मुख्यालय कहां पर है? नोएडा में, ये याद रखिएगा। उन्नीस सौ उनसठ में इसको फाउंड किया गया था। हेड बनाए गए हैं रंजीत रथ। सिपरी की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश दुनिया का सबसे बड़ा हथियारों का आयातक देश बन गया है? तो दुनिया का सबसे बड़ा हथियारों का आयातक देश जो बना है वो है इंडिया। इस बार भारत ने सबसे ज्यादा हथियार खरीदे हैं। स्वीडन स्थित think tank Stockholm International Peace Research के अनुसार, सिपरी के अनुसार भारत एक बार फिर हथियारों और सैन्य उपकरणों की खरीदारी में दुनिया का सबसे बड़ा आयातक देश के रूप में उभरा है। इसके बाद सऊदी अरब है, फिर मिस्र है, फिर ऑस्ट्रेलिया है और फिर चीन। नेशनल वैक्सीनेशन डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? नेशनल वैक्सीनेशन डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? नेशनल वैक्सीनेशन डे प्रतिवर्ष 16 मार्च को मनाया जाता है। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस, राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस प्रतिवर्ष 16 मार्च को मनाया जाता है। ठीक है। अच्छा, भारत ने कब तक कहा, WHO ने भारत को कब पोलियो फ्री घोषित किया था? WHO ने भारत को कब पोलियो फ्री घोषित किया था? 2014 में। भारत पूरी तरह से पोलियो मुक्त हो चुका है 2014 में। भारत पोलियो फ्री हो चुका है 2014 में, इसको याद रखिएगा। 16 मार्च उन्नीस सौ पंचानवे में मनाया गया था। इसके अलावा वर्ल्ड पोलियो डे कब मनाते हैं? विश्व पोलियो दिवस कब मनाते हैं? जोनास साल्क के जन्मदिन पर मनाते हैं। जोनास साल्क जिन्होंने पोलियो के टीके का आविष्कार किया था, उनके जन्मदिन पर मनाते हैं, जोनास साल्क के जन्मदिन पर। वर्ल्ड पोलियो डे कब मनाया जाता है? 24 अक्टूबर। वेरी गुड। कब मनाते हैं? 24 अक्टूबर। वर्ल्ड पोलियो डे कब मनाते हैं? 24 अक्टूबर। ठीक है, चलो अगला करो। फिडे में शतरंज ओलंपियाड 2022 की मेजबानी कौन करने वाला है? फिडे शतरंज ओलंपियाड 2022 की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? वो करेगा चेन्नई। क्यों? क्योंकि ऑल इंडिया चेस फेडरेशन का मुख्यालय कहां पर है? चेन्नई में। ऑल इंडिया चेस फेडरेशन का मुख्यालय कहां पर है? चेन्नई में। ऑल इंडिया चेस फेडरेशन का मुख्यालय कौन है, कहां पर है? चेन्नई में। 2030 में malaria free. Very good Pratiksha. AICF के वर्तमान समय में हेड कौन है? संजय कपूर। एआईसीएफ के वर्तमान समय में हेड कौन है? संजय कपूर। नुटक्की के बारे में बात कर चुके हैं हम लोग। 1927 में अपनी स्थापना के बाद ये पहली बार है कि जब भारत फिडे का मेजबानी करने जा रहा है, फिडे ओलंपियाड की। फिडे का मुख्यालय कहां पर है? फिडे का मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड में है। 1924 में इसका गठन किया गया था और अर्काडी डोरकोविच वर्तमान समय में इसके हेड है।
देश का पहला artificial intelligence and robotics technology park किस शहर में लॉन्च किया गया है? तो ये आपका लॉन्च किया गया है बेंगलुरु में। ये आपका कहां पर लॉन्च किया गया है? बेंगलुरु। 16 मार्च 2022 को पंजाब के नए मुख्यमंत्री कौन बने? पंजाब के नए मुख्यमंत्री बने हैं कहां गए? भगवंत मान। पंजाब के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? भगवंत मान। भगवंत मान पंजाब के 18वें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। 16 मार्च 2022 को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 250 विकेट लेने वाली एकमात्र महिला खिलाड़ी कौन बन गई हैं? तो 250 विकेट लेने वाली एकमात्र महिला खिलाड़ी बनी है झूलन गोस्वामी, यानी सबसे ज्यादा विकेट भी भारत के पास झूलन गोस्वामी, सबसे ज्यादा रन मिताली राज के पास 10,000 रन। विश्व गौरैया दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? विश्व गौरैया दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? विश्व गौरैया दिवस प्रतिवर्ष 20 मार्च को मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम क्या रही? Monitor sparrows, monitor sparrows and other common bird, and other common birds, sparrows and other common bird. 20 मार्च को हर साल विश्व गौरैया दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह घरेलू गौरैया के पतन के बारे में जागरूकता फैलाता है। ये I love sparrow जो थी ये 2021 की थीम थी। 2022 की थीम मैंने अभी बता दी। 2022 की थीम क्या है? Monitor sparrows and other common birds, ठीक है। इसके अलावा 20 मार्च को इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस भी मनाया जाता है। Keep calm, stay wise and be kind. संयुक्त राष्ट्र द्वारा वर्ष 2013 में प्रसन्नता दिवस मनाया जाने लगा था और इस दिवस को मनाने का संकल्प 12 जुलाई 2012 को पारित किया गया था। इसी दिन हैप्पीनेस इंडेक्स भी जारी किया गया। हाल ही में जारी विश्व प्रसन्नता सूचकांक 2022 में किस देश ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो फिनलैंड ने यहाँ पर एक बार फिर से टॉप किया है आपका वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में, जबकि भारत की रैंकिंग नोट कर लेना 136वीं आई है। 146 देशों में भारत 136वें स्थान पर है और सबसे नीचे यानी कि सबसे दुखी देश जो है, एक सेकंड एक सेकंड, आज नहीं लगवाएंगे कल लगवाएंगे कल। इस रैंकिंग में अफगानिस्तान को सबसे निचला स्थान दिया गया है। इस रैंकिंग में रूस का अस्सीवां जबकि यूक्रेन को अट्ठानवां स्थान दिया गया है, परंतु यह रैंकिंग रूस यूक्रेन युद्ध से पहले तैयार की गई थी। तो अफगानिस्तान जो है वो लास्ट लास्ट पे है, 136 नंबर पर इंडिया है और फिनलैंड जो है वो टॉप पर है ग्लोबल हैप्पीनेस यानी वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट के मुताबिक हैप्पीनेस इंडेक्स में। उसके बाद आइसलैंड और स्विट्जरलैंड का स्थान। हाल ही में जारी हुरून ग्लोबल रिच लिस्ट 2022 में शीर्ष स्थान किसने हासिल किया है? एलन मस्क ने। एलन मस्क जो है वो टॉप पर आए हैं।
और भा, भारत के मुकेश अंबानी हुरून लिस्ट में नौवें नंबर पर हैं, जबकि फॉर्चून लिस्ट में आपके दसवें नंबर पर है, याद रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र ने किस दिन को international day to combat Islamophobia घोषित किया है? तो पाकिस्तान प्रस्ताव लेकर के आया था कि भाई इस्लाम को लेकर के बड़ी ही अलग तरीके से लोगों की भावना होती है और दूसरे धर्म के प्रति डर होता है, तो उन्होंने कहा वो हर रिलीजन के प्रति होना चाहिए। तो 15 मार्च को घोषित कर दिया गया है international day to combat Islamophobia, international day to combat Islamophobia. तो फिलहाल संयुक्त राष्ट्र महासभा ने सर्वसम्मति से 15 मार्च को, संयुक्त राष्ट्र महासभा की कौन सी बैठक चल रही है वर्तमान समय 76, इसके हेड कौन है? अब्दुल्ला शाहिद। अब्दुल्ला शाहिद, इसके हेड कौन है? अब्दुल्ला शाहिद। अब्दुल्ला शाहिद जो है ये किस देश से हैं? ये मालदीव से। अब्दुल्ला शाहिद जो है ये मालदीव से, ठीक, याद रखिएगा। तो फ्रांस you EU India ने ऑब्जेक्ट किया था कि भाई ये आप ऐसा क्यों कर रहे हो, तो इस्लामोफोबिया मत करो, आप इसे ऐसा कर दो international day to combat regional या रिलीजियन फोबिया, ऐसा आप कुछ कर दो, ऐसा मत करो। तो फिलहाल वो एक्सेप्ट नहीं हुआ और हाल फिलहाल international day to combat Islamophobia बन गया 15 मार्च। मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब किसने जीता है? एक बार शेयर करो भाई सभी लोग। मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है कैरोलिना बिलावस्का ने। कैरोलिना बिलावस्का किस देश से है? पोलैंड से। कैरोलिना बिलावस्का किस देश से है? ये आपकी पोलैंड से है, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ लीजिए क्योंकि कई सारी चीजें पूछी जा सकती हैं। कैरोलिना बिलावस्का ने मिस वर्ल्ड का ताज अपने नाम किया। उन्होंने सैन जुआन, प्यूर्टो रिको, कोका कोला, वे 17 नंबर की मिस वर्ल्ड है। भारतीय मूल की अमेरिकी श्री सैनी जो है वो रनर अप रही। ओलिविया एस द्वितीय रनर अप रही। भारत की मनसा वारणा वाराणसी जो कि फेमिना मिस इंडिया रही, वो मिस वर्ल्ड 2021 में भारत का प्रतिनिधित्व किया और तेरहवें स्थान पर रही। कौन से स्थान पर रही? तेरहवें स्थान पर। मानुषी छिल्लर ने 2017 में मिस वर्ल्ड का खिताब जीता था, जबकि भारत की हरनाज संधू ने मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब जीता है, ठीक है। हरनाज संधू जो है मिस यूनिवर्स। पुस्तक द क्रॉसिंग के लिए ब्रिटेन के प्रतिष्ठित योटो कार्नेगी मेडल के लिए किसको चुना गया है? तो ये जो पुस्तक है ये है मंजीत मान की द क्रॉसिंग. मंजीत मान की द क्रॉसिंग को पचासवां कोस्टा चिल्ड्रन बुक अवार्ड भी दिया गया है। तो कोस्टा चिल्ड्रन बुक अवार्ड कई बार पूछा गया है एग्जाम में और ये पुराना Current Affairs भी है। तो कोस्टा चिल्ड्रन बुक अवार्ड किसको गया? मंजीत मान की द क्रॉसिंग को। और इनको अभी हाल ही में योटो कार्नेगी मेडल के लिए भी चुना गया है। योटो कार्नेगी मेडल के लिए भी चुना गया है मंजीत मान।
मिशन इंद्रधनुष 4.0 के तहत कौन सा राज्य 90.5% टीकाकरण हासिल करने वाला भारत का एकमात्र राज्य बन गया है? या मिशन इंद्रधनुष में टॉप करने वाला कौन सा राज्य है? मिशन इंद्रधनुष में टॉप करने वाला जो राज्य है वो उड़ीसा है। तो उड़ीसा ने इसमें टॉप किया है। मिशन इंद्रधनुष जो टीकाकरण से संबंधित है, वर्तमान समय में कितने टीके लगाए जाते हैं मिशन इंद्रधनुष में? 12 टीके लगाए जाते हैं। पहले 7 टीके लगाए जाते थे, इसलिए इसको मिशन इंद्रधनुष नाम दिया गया था। मिशन इंद्रधनुष का कौन सा संस्करण है? 4.0 के तहत कोविड 19 के संक्रमण के खिलाफ उड़ीसा भारत का एकमात्र राज्य बन गया जिसने 90.5% टीकाकरण हासिल किया है। ठीक है, उड़ीसा याद रखें। उड़ीसा के मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक। मुंबई ने किस वर्ष तक नेट जीरो तक पहुंचने का लक्ष्य रखा है? नेट जीरो का मतलब क्या हुआ? कार्बन उत्सर्जन बिल्कुल जीरो कर देंगे, जितना लेते हैं जितना छोड़ते हैं उतना बैलेंस कर देंगे। हम्म, कब तक लक्ष्य रखा है? 2050 तक। कुछ ज्यादा ही नहीं हो गया 2050? सही है, 2050 तक इसका लक्ष्य है। और भारत ने कब तक रखा है? 2070 तक। भारत का लक्ष्य कब तक है? 2070 तक। 18 मार्च 2022 को केरल में अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के किस संस्करण की शुरुआत हुई? 18 मार्च 2022 से केरल में अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के किस संस्करण की शुरुआत हुई? तो 26वें संस्करण की शुरुआत हुई है। कौन से सर, कौन से संस्करण की शुरुआत हुई? 26वें। केरल का 26वां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 18 मार्च 2022 को तिरुवनंतपुरम में शुरू हुआ। 7 दिनों तक चलेगा ये। चला। भारतीय तटरक्षक बल ने गोवा में किस अपतटीय गश्ती पोत को अभी हाल ही में कमीशन किया? समर्थ क्लास श्रेणी के जहाज हैं ये। सचेत, सुजीत, सजग, सार्थक, सक्षम। कौन कौन है? सचेत, सुजीत, सजग, सार्थक और सक्षम कोस्ट गार्ड के हैं। भारतीय कोस्ट गार्ड के वर्तमान समय में हेड कौन है? बी एस पठानिया। भारतीय कोस्ट गार्ड के वर्तमान समय में हेड कौन है? B S Pathania, Virendra Singh Pathania. Indian coast guard के वर्तमान समय में हेड कौन है? वीरेंद्र सिंह पठानिया, याद रखिएगा। अंतरराष्ट्रीय वन दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट। अंतरराष्ट्रीय वन दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? फॉरेस्ट डे। अंतरराष्ट्रीय वन दिवस हर साल आपका मनाया जाता है 21 मार्च को। कब मनाया जाता है? 21 मार्च को। दिखाई भी दे रहा है ये 21 मार्च, इंटरनेशनल फॉरेस्ट डे।
इस बार इसकी थीम है forest and sustainable production and consumption. इस बार इसकी थीम है वन और सतत उत्पादन और खपत। यह अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस प्रत्येक प्रत्येक वर्ष 21 मार्च को मनाया जाता है। 28 नवंबर 2018 से मनाया जा 2012 से मनाया जा रहा है। और इस बार इसकी थीम जो है वो है वन और सतत उत्पादन और खपत, forest and sustainable production and consumption, 21 March को मनाया जाता है। इसके अलावा वर्ल्ड पोएट्री डे भी आपका 21 मार्च को मनाया जाता है और नस्ली भेदभाव के लिए छुआछूत के खिलाफ दिवस भी आपका 21 मार्च को ही मनाया जाता है। आगे मार्च 2022 में किस देश ने अपने यहाँ क्रिप्टो करेंसी को वैध कर दिया? किस देश ने अपने यहाँ क्रिप्टो करेंसी को वैध कर दिया? हाँ, 22 मार्च को अभी आ जाएगा, वाटर डे भी आएगा, अभी 21 मार्च वाले चल रहे हैं। किस देश ने क्रिप्टो करेंसी को वैध कर दिया? यूक्रेन ने। यूक्रेन की करेंसी बताएंगे? अब इसको क्या पढ़ोगे? हर्बीनिया ही पढ़ेंगे ना, हर्बीनिया। यूक्रेन ने क्या कर दिया, उसको बहुत सारी मदद मिल रही थी रिफ्यूजीज लोगों को, तो यूक्रेन सरकार ने क्या किया कि बिटकॉइन को मान्यता दे दी कि भाई जो पैसा आ रहा है उसको हम लोग अपना कन्वर्ट कर सकेंगे। तो फिलहाल यूक्रेन ने अभी हाल ही में मान्यता दी है, लेकिन इससे पहले एल सल्वाडोर जो है वो पूरे विश्व का पहला देश है। एल सल्वाडोर ये विश्व का पहला देश है जिसने अपने यहाँ क्रिप्टो करेंसी को वैध किया। हाल ही में नाटो ने कहां पर एक सैन्य अभ्यास कोल्ड रिस्पॉन्स आयोजित किया? नाम कोल्ड रिस्पॉन्स था, लेकिन पहुंचे तीस हजार सैनिक थे नॉर्वे की सीमा पर। कहां पर किया था? नॉर्वे। नाटो का गठन कब हुआ था? चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को। इसका मुख्यालय कहां पर है? इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। कितने सदस्य देश हैं? तीस सदस्य देश हैं। बड़ा बवाल कटा पड़ा नाटो के चक्कर में ही। सबसे नया सदस्य कौन बना है? नॉर्थ मैसिडोनिया। सबसे नया सदस्य कौन बना है? नॉर्थ मैसिडोनिया। सबसे नया सदस्य कौन बना है? नॉर्थ मैसिडोनिया। तो उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन नाटो ने रूस की सीमा के पास नॉर्वे में भारी सैन्य अभ्यास कोल्ड रिस्पॉन्स शुरू किया। यह चौदह मार्च से एक अप्रैल 2022 तक जारी रहेगा। सैन्य अभ्यास में तीस हजार सैनिक, पचास युद्धक जहाज और दो सौ फाइटर जेट हिस्सा ले रहे हैं। नाटो ने नॉर्वे में एक एयरक्राफ्ट कैरियर, एक डेस्ट्रॉयर जहाज और एक परमाणु ऊर्जा संचालित सबमरीन को भी भेजा था। नाटो के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। मालदीव सरकार ने किस पूर्व भारतीय क्रिकेटर को प्रतिष्ठित स्पोर्ट्स आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया? कुछ तो मैं चीटिंग ही करा दे रहा हूं तुम लोगों को, साफ साफ देखकर पहचान लो इसको कौन है। सुरेश रैना। सुरेश रैना को अभी हाल ही में मालदीव सरकार ने प्रतिष्ठित स्पोर्ट्स आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
March 2022 में आयोजित formula one race Bahrain grand prix का खिताब किसने जीता? मर्सिडीज के ड्राइवर चार्ल्स लेक्लर ने। मर्सिडीज के ड्राइवर चार्ल्स लेक्लर ने। फेरारी के चार्ल्स, सॉरी मर्सिडीज का नहीं है, फरारी का है। फेरारी के चार्ल्स लेक्लर ने रविवार को फार्मूला वन सीजन ओपन में बहरीन ग्रांड प्री जीत लिया था। किस राज्य ने की विधानसभा भारत की पहली पेपरलेस विधानसभा बन गई है? किस राज्य की विधानसभा भारत की पहली पेपरलेस विधानसभा बन गई है? चार्ल्स लेक्लर याद रखिएगा, मर्सिडीज है ना, मर्सिडीज का, फरारी का, मर्सिडीज का लुइस हैमिल्टन है। कौन बन गया है? नागालैंड। वेरी गुड। नागालैंड जो है ये पहली पेपरलेस विधानसभा बनी है। अच्छा, पहले किस देश ने पेपरलेस गवर्नमेंट शुरू की है? किस देश की गवर्नमेंट जो है वो पहली पेपरलेस गवर्नमेंट बन गई है दुनिया की? तो याद रखिएगा दुबई। दुबई कहां की बन गई है? दुबई सरकार ने पेपरलेस लॉन्च किया है। 20 March 2022 को मणिपुर के मुख्यमंत्री के रूप में किसे चुना गया? तो मणिपुर के मुख्यमंत्री के रूप में चुना गया, तो यहाँ पर नाम गलत लिखा है, नाम लिखा होना चाहिए एन बीरेन सिंह। एन बीरेन सिंह जो है वो एक बार फिर से मणिपुर के मुख्यमंत्री के रूप में चुन लिए गए हैं। उनका दूसरा कार्यकाल होगा। एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष जय शाह का कार्यकाल कितने वर्ष के लिए और बढ़ा दिया गया? ये बीसीसीआई के सचिव भी हैं, बीसीसीआई के सचिव भी हैं। बीसीसीआई के चेयरमैन वर्तमान समय में कौन है? सौरव गांगुली। बीसीसीआई के चेयरमैन वर्तमान समय में कौन है? सौरव गांगुली। और इनका कार्यकाल कितने साल के लिए बढ़ा दिया गया है? एक साल के लिए कार्यकाल इनका बढ़ा दिया गया एशियन क्रिकेट कमेटी में। हाल ही में किस राज्य के पारंपरिक वायु वाद्य यंत्र नरसिंह पेट्टई नाग स्वरवम को जीआई टैग प्रदान किया गया? नाग सिंह नरसिंह पेट्टई नाग स्वरवम कहाँ का है? तमिलनाडु का है। कहाँ का है? तमिलनाडु। ये एक लिस्ट है जीआई टैग की, देख लीजिएगा। विश्व जल दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? विश्व जल दिवस प्रतिवर्ष 22 मार्च को मनाया जाता है। विश्व जल दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 22 मार्च को विश्व जल दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। यह ताजे पानी के मूल्य के बारे में जागरूकता फैलाता है। इस बार इसकी थीम रही ground water making the invisible visible. Ground water making the invisible visible, भूजल अदृश्य को दृश्यमान बनाना है। ठीक है, अब ये कबरताल कहां से आ गया भाई, एक बार शेयर कराओ भाई, ठीक है। एक मिनट का ब्रेक लेना चाह रहा हूं। इसके अलावा याद रखिएगा 22 मार्च को बिहार का स्थापना दिवस भी मनाया जाता है। 110वां स्थापना दिवस बिहार दिवस के रूप में भी 22 मार्च को मनाया जाता है। 1912 में ही बंगाल से अलग होकर बिहार का गठन किया गया था, तो बिहार दिवस जो है वो भी आपका 22 मार्च को मनाते हैं, ठीक है। नहीं अब हो ही गया है ऑलमोस्ट, रहने दो, खत्म कर लेते हैं। मार्च 2022 में तुर्कमेनिस्तान के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तुर्कमेनिस्तान के नए राष्ट्रपति, तुर्कमेनिस्तान की राजधानी आसाकबाद, क्या आसा आसाबघाट, क्या आसाक, ये ऐसे ही कुछ है, आसाकबाट, तुर्कमेनिस्तान की राजधानी आसाकबाट। वर्तमान समय में आपके बने हैं सरदार बारदी मुखामदेव, और हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद अभी तुर्कमेनिस्तान गए भी हैं। सरदार बारदी मुखामदेव, तुर्कमेनिस्तान के राष्ट्रपति चुनाव में सरदार बारदी मुखामदेव ने जीत हासिल की है और तुर्कमेनिस्तान नेता के बेटे सरदार बारदी मुखामदेव करीब तिहत्तर फीसदी वोट मिले थे। 2022 के प्रिट्जकर पुरस्कार के विजेता कौन है? Jean Philippe Vassal and Annie Leighton को आपका 2021 का प्रिट्जकर पुरस्कार दिया गया था। डिबेडो फ्रैंकिस केरी जो है ये आपके पहले अफ्रीकी बने जिन्हें आपका प्रिट्जकर, जैसे आर्किटेक्चर का नोबल कहा जाता है, उस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। बुर्किना फासो में जन्मे फ्रांसीसी प्रिट्जकर पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले अफ्रीकी वास्तुकार हैं। उनका स्टूडियो बर्लिन जर्मनी में स्थित है। अभी तक केवल एकमात्र भारतीय को प्रिट्जकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, उनका नाम है बालकृष्ण दोषी को 2018 में प्रिट्जकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। आर्किटेक्चर मतलब बढ़िया बिल्डिंग बनाओ अगर तुम, है ना, बड़ी बड़ी बढ़िया बिल्डिंग होती है, तो उसके लिए वास्तुकार का पुरस्कार। भारत और किस देश के बीच नौवां संयुक्त सैन्य अभ्यास ला मिटिए मार्च 2022 में आयोजित किया जा रहा है? तो भारत और सेशल्स के बीच में ला मिटिए आयोजित किया जा रहा है और इस बार इसका आयोजन कहां पर किया गया है? सेशल्स में ही किया गया है। कौन सा संस्करण है? नौवां। ला मिटिए भी नौवां, ला मिटिए का नौवां संस्करण सेशल्स में आयोजित हुआ। पाक जलडमरू मध्य को तैर कर पार करने वाली दुनिया की सबसे कम उम्र की और सबसे तेज महिला तैराक कौन बन गई है? पाक जलडमरू मध्य को पार करने वाली, पाक जलडमरू मध्य की जो लंबाई है वो तेरह किलोमीटर है। जी आर रॉय जो है उन्होंने उसको पार किया है। तो जी आर राय तलाई मन्नार श्रीलंका से धनुषकोडी तक जलडमरू मध्य को पार करने वाली दुनिया की सबसे कम उम्र की और सबसे तेज महिला तैराक बन गई है। उन्होंने 20 मार्च 2022 को 13 घंटे 10 मिनट में उनतीस किलोमीटर, सॉरी उनतीस किलोमीटर की दूरी तय की है। तेरह साल दस महीने की उम्र में उन्होंने यह उपलब्धि हासिल की है। इससे पहले यह रिकॉर्ड बुला चौधरी के नाम है। बुला चौधरी के नाम एक और रिकॉर्ड है। ये एकमात्र ऐसी तैराक है जिसने सेवन सी पार किया, सातों समुद्रों को पार करने वाली बुला चौधरी। निम्न में से किस भारतीय अर्थशास्त्री को संयुक्त राष्ट्र के सलाहकार बोर्ड में शामिल किया गया? Jayanti Ghosh UN advisory council में शामिल की गई। जयंती घोष जो है ये यूएन एडवन यूएन एडवाइजरी काउंसिल में शामिल की गई है। भारतीय विकास अर्थशास्त्री जयंती घोष को संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटरेस ने प्रभावी बहुपक्षवाद पर सलाहकार बोर्ड में नियुक्त किया। वह मैसाचुसेट्स एमहर्स्ट विश्वविद्यालय में प्रोफेसर हैं, जेएनयू में भी प्रोफेसर रही। पद्म भूषण पाने वाले पहले पैरा एथलीट कौन बन गए हैं? बिल्कुल है, इंपॉर्टेंट है, मार्च का सीए इंपॉर्टेंट है सीजीएल के लिए, इसीलिए तो पढ़ा रहा हूं, नहीं तो बाद में कराता। देवेंद्र झाझरिया, देवेंद्र झाझरिया बहुत आने की उम्मीद नहीं है, लेकिन हाँ किसी न किसी शिफ्ट में दो या तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। गोवा के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? ये तो ऐसा ही प्रश्न हो गया, बेकार था, रिपीट करा दिया कि भाई गोवा में नए मुख्यमंत्री कौन बने। हाँ जी, आकाश कपूर सीजीएल के लिए मार्च का इंपॉर्टेंट है भाई। और पुष्कर सिंह धामी जो है वो आपके उत्तराखंड के मुख्यमंत्री बने। इंडियन सुपर लीग 2021-22 का खिताब किसने जीता? इंडियन सुपर लीग भारत में होने वाली डोमेस्टिक फुटबॉल लीग में सबसे बड़ी फुटबॉल लीग मानी जाती है। संतोष ट्रॉफी का भी अभी आयोजन होगा। पिछली बार संतोष ट्रॉफी किसने जीती थी? सर्विसेज ने जीती थी। फिलहाल इस बार हैदराबाद एफसी ने पहली बार Indian super league Kerala Blaster FC को हराकर जीता है। केरला ब्लास्टर एफसी को हराकर जीता है। हैदराबाद एफसी की टीम इंडियन सुपर लीग नई चैंपियन बन गई है। खिताबी मुकाबले में हैदराबाद ने केरल ब्लास्टर्स को शूट आउट में मात दी है। हैदराबाद का पहला आईएसएल है ये। विश्व मौसम विज्ञान दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? विश्व मौसम विज्ञान दिवस प्रतिवर्ष 23 मार्च को मनाया जाता है। विश्व मौसम विज्ञान दिवस प्रतिवर्ष 23 मार्च को मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम है early warning and early action. Early warning and early action. World meteorological organisation का मुख्यालय कहां पर है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहां पर है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में। इसके अलावा वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का भी मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। अंकटाड का मुख्यालय भी जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। और डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय भी जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। एच I P O है ना, इन सभी का मुख्यालय आपका जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। Indian sorry International Red Cross Society का भी मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में। तेईस मार्च को आपका शहीद दिवस भी मनाते हैं, भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव के बलिदान को याद करने के लिए। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने इस बार इसको राजकीय अवकाश घोषित कर दिया है। तो शायद एक प्रश्न ये बन सकता है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 23 मार्च को भगत सिंह के बलिदान दिवस के रूप में राजकीय अवकाश घोषित कर दिया है, तो वो पंजाब के मुख्यमंत्री। भारत और किस देश की सेनाओं के बीच संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास दस्तलिक शुरू हुआ? तो दस्तलिक का यह तीसरा संस्करण था, भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में होता है दस्तलिक। ये कौन सा संस्करण है? तीसरा संस्करण है। भारतीय और उज्बेकिस्तान की सेनाओं के बीच में संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास का तीसरा संस्करण एक्स दस्तलिक आयोजित किया गया और ये यांगी यारिक उज्बेकिस्तान में आयोजित हो रहा है। पिछली बार आपका उत्तराखंड रानीखेत में इसको आयोजित किया गया था। हाल ही में green storm global photography awards का तेरहवां संस्करण किसने जीता है? तो ग्रीन स्टॉर्म ग्लोबल फोटोग्राफी पुरस्कार का तेरहवां संस्करण जीता है महमूद मोहम्मद राजा मासूमी। मोहम्मद राजा मासूमी कहाँ के हैं? ईरान के हैं। मोहम्मद राजा मासूमी कहाँ पे हैं? ईरान के हैं। तो ईरान के मोहम्मद राजा मासूमी ने ग्रीन स्टार ग्लोबल फोटोग्राफी का तेरहवां संस्करण जीता है। यह संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के सहयोग से आयोजित किया जाता है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का यानी कि यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का मुख्यालय कहां पर है? नैरोबी केन्या में। यूएनईपी का मुख्यालय कहां पर है? नैरोबी केन्या में। नैरोबी केन्या में इसका मुख्यालय। इंगर एंडरसन जो है वो वर्तमान समय में यूएनईपी की हेड है और यूएनईपी की गुडविल एम्बेसडर भारत में कौन है? दिया मिर्जा, याद रखिएगा। आईक्यू एयर द्वारा तैयार विश्व गुणवत्ता रिपोर्ट के मुताबिक 2021 में दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी कौन सी है? तो दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी जो है वो है दिल्ली। दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी कौन सी है? दिल्ली। 22 मार्च को जारी स्विस संगठन आईक्यू एयर द्वारा तैयार विश्व वायु गुणवत्ता के अनुसार दुनिया के 100 सबसे प्रदूषित शहरों में तिरसठ भारत में है। दिल्ली लगातार चौथे साल दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी है। अगर देश की बात की जाए, इसके बाद ढाका आएगा, एंजामेना चाड, दुशांबे, मस्कट सबसे प्रदूषित राजधानी शहर है। जबकि देशों की बात की जाए तो विश्व, पूरे विश्व स्तर पर बांग्लादेश सबसे प्रदूषित देश है। इसी बीच भिवाड़ी भारत का सबसे प्रदूषित शहर रहा। भिवाड़ी जो है राजस्थान का सबसे प्रदूषित शहर रहा। कार्बन तटस्थ कृषि विधियों को शुरू करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा है? यानी कि कार्बन न्यूट्रल गतिविधियों को हम शुरू करेंगे। हम जो भी खेती करते हैं उसमें कार्बन का जरा भी प्रयोग ना हो, तो ये कर, शुरू करने वाला कौन है? केरल है। ये शुरू करने वाला कौन है? केरल।
केरल देश का पहला राज्य बनने जा रहा है जिसने चयनित स्थानों में कार्बन तटस्थ कृषि पद्धतियों को पेश किया है। प्रोफेसर श्रीपति टुडू द्वारा पहली बार भारत के संविधान का किस लिपि में अनुवाद किया गया है? तो ये संथाल जनजाति, संथाली भाषा की ओल चिकी लिपि, ओल चिकी लिपि में संविधान का अनुवाद किया गया है। भारतीय संविधान जो है पूरे विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है और इसे संथाली भाषा को जानने वाले लोगों के लिए शुरू किया गया है ओल चिकी लिपि में। ओल चिकी लिपि किसने किया है? प्रोफेसर श्रीपति टुडू ने। किस लिपि में इसका अनुवाद किया है? ओल चिकी लिपि में। ये किस भाषा की लिपि है? संथाली। भारतीय संविधान को हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में ही हाथ से लिखा गया है। संविधान को बनाने में लगभग चौसठ लाख रुपए का खर्च आया था। भारत में संविधान सभा के गठन का विचार सर्वप्रथम एम एन राय ने उन्नीस सौ चौंतीस में रखा था। संविधान सभा स्वतंत्र भारत की पहली संसद थी। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा संविधान सभा के पहले अध्यक्ष थे। इस संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। भारतीय संविधान लिखने वाली सभा में दो सौ निन्यानवे सदस्य थे, जिसके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। संविधान को बनने में दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन का समय लगा था। भारतीय संविधान दुनिया में किसी भी संप्रभु देश में सबसे लंबा है और अपने वर्तमान रूप में इसमें एक प्रस्तावना, 22 भाग, 448 अनुच्छेद और 12 अनुसूचियां हैं, जबकि मूल भाग में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे और 8 अनुसूचियां थी। भारत के मूल संविधान को प्रेम बिहारी नारायण रायजादा ने लिखा है। प्रेम बिहारी नारायण रायजादा ने इसको सुंदर राइटिंग से लिखा है। अब तक भारतीय संविधान में 105 संशोधन हो चुके हैं। 105वां संविधान संशोधन कौन सा था? 105वां संविधान संशोधन जो था वो आपका मराठा राज्य से संबंधित, वो नहीं ना कि आ, राज्य के आरक्षण को लेकर के है, मुझे याद नहीं आ रहा। जब महाराष्ट्र में अभी आरक्षण हुआ था, मराठाओं को आरक्षण दिया गया था, तो उसके खिलाफ कोर्ट ने कुछ किया था, तो उसको लेकर के राज्य की शक्तियों को बहाल करने के लिए इसको लाया गया था कि कोर्ट उसमें हस्तक्षेप ना कर सके। बंगाल की खाड़ी पर बन रहे नए चक्रवात आसानी का नामकरण किस देश ने रखा था? आसानी किसने नाम दिया था? श्रीलंका ने। आसानी किसने नाम दिया था? श्रीलंका ने। अब जो आएगा आसानी के बाद वो सितरंग आएगा और वो थाईलैंड नाम देगा। सितरंग के बाद मंडास आएगा, मंडस जो है वो यूनाइटेड अरब अमीरात नाम देगा। तो आसानी आया, आसानी श्रीलंका ने दिया था, जवाद आया था सऊदी अरबिया ने दिया था, शाहीन आया था उसका नाम कतर ने दिया था। तो शाहीन कतर ने दिया था, जवाद सऊदी अरबिया ने दिया था, आसानी श्रीलंका ने दिया था और सितरंग थाईलैंड ने दिया था और मांडस आपका यूनाइटेड अरब अमीरात ने दिया। ठीक है जी, हाँ ऐसा कुछ है, ओबीसी लिस्ट को चेंज करने वाला कुछ है, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा, थोड़ा सा शेयर कराइएगा इस वीडियो को अंतिम अंतिम समय में। टीबी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? विश्व टीबी दिवस जो है वो प्रतिवर्ष छब्बीस चौबीस मार्च को मनाया जाता है। वर्ल्ड टीबी डे हर साल 24 मार्च को मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम रही है invest to end TB save life, invest to end TB save life. 2025 तक भारत का लक्ष्य है कि किसी भी तरीके से भारत से टीबी को खत्म कर देना है। 24 मार्च को ही क्यों मनाते हैं? 24 मार्च को ही टीबी डे क्यों मनाते हैं?
क्योंकि इसी दिन माइक्रो बैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस अठारह में डॉक्टर रॉबर्ट कोच ने माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस की खोज की थी, इसी दिन 24 मार्च को। ये आपके एसडीजी की लिस्ट है, इसको एक बार जरूर देख लीजिएगा। एक नंबर गरीबी हटाओ, जब गरीबी हटेगी तो खाना खाएंगे, पैसा होगा तो खाना खाएंगे, खाना खाएंगे तो स्वास्थ्य अच्छा होगा, स्वास्थ्य अच्छा होगा तो पढ़ने में मन लगेगा, पढ़ने में मन लगेगा तो लड़का लड़की का जो भेदभाव है वो हम दूर कर पाएंगे, तो पांचवें नंबर जेंडर इक्वलिटी, छठे नंबर का क्लीन वाटर एंड सैनिटाइजेशन। ठीक, आगे बढ़िए, थोड़ा फास्ट कर लेते हैं। निम्नलिखित में से किसने 2022 के लिए एबल पुरस्कार जीता है? तो 2022 के लिए एबल पुरस्कार जीता है डेनिस पी सुलिवन ने। मैथ का नोबल, मैथ का नोबल मानते हैं इसको, एबल को। पिछली बार लास्लो लोवाज और एवी विगडरसन को दिया गया था, अगर 2021 का पूछ लिया जाए तो। 2022 का डेनिस पी सुलिवन, याद रखिएगा। हाल ही में यूक्रेन के शरणार्थियों के लिए किसने अपना 2021 का नोबल जो है पुरस्कार दान कर दिया? तो दिमित्री मुराटेव, दो लोगों को मिला था, मारिया रेशा और दिमित्री मुराटेव को। तो दिमित्री मुराटेव ने, जो रशियन है, पत्रकार है, इन्होंने अपना नोबल पदक क्या कर दिया है, दान कर दिया। आगे सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड में गवर्नर ऑफ द ईयर के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? गवर्नर ऑफ द ईयर के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया? थोड़ा जल्दी करिए, बैटरी भी जा रही है। एबीसीडी आप करिए केवल। Mario Marcel, right answer is Mario Marcel. Chile bank के गवर्नर है, चिली बैंक को बचा लिया इन्होंने, चिली की मुद्रा को बचा लिया इस वजह से। चिली की राजधानी क्या है? सेंटियागो। ठीक है, गैब्रियल बोरिक जो है वो वर्तमान समय में आपके प्रेसिडेंट बनाए गए हैं। मुद्रा चलती है चिलियन पेसो को। रॉयल सोसाइटी, अभी हाल ही में रॉयल सोसाइटी ऑफ एडिनबर्ग के फेलो के रूप में किसे चुना गया है? किरण मजूमदार शाह को। किरण मजूमदार शाह को रॉयल सोसाइटी ऑफ एडिनबर्ग के फेलो के रूप में चुना गया है। सितंबर 2022 को प्रकाशित होने वाली children book the little book of joy ये किसने लिखी है? The little book of joy ये पुस्तक किसने लिखी है? The little book of joy ये पुस्तक किसने लिखी है? लिटिल बुक ऑफ जॉय ये पुस्तक लिखी है आपकी दलाई लामा और डेस्मंड टुटू दोनों ने। हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ कौन डिप्टी सीएम बनाए गए? तो योगी आदित्यनाथ के साथ केशव प्रसाद मौर्य और ब्रजेश पाठक, ए और सी दोनों ही आपके डिप्टी सीएम उत्तर प्रदेश में बनाए गए हैं। ग्लोबल होम प्राइस इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? ग्लोबल होम प्राइस इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? जिन्होंने लाइक नहीं किया प्लीज लाइक कर देंगे। 400 तो कर ही सकते हैं ना हम लोग like. 51 global home price index यानी कि भारत में जो कीमतें बढ़ी हैं मकानों की पिछले साल के मुकाबले, वो उसमें 51 नंबर पर, जबकि इसमें सबसे सबसे ज्यादा कीमतें कहां पर बढ़ी हैं? टर्की में। सबसे ज्यादा टॉप पर कौन है? टर्की। भारतीय मूल की किस कंपनी ने फीफा विश्व कप 2022 की स्पॉन्सरशिप हासिल की है? और पहली बार किसी भारतीय कंपनी ने फीफा की स्पॉन्सरशिप हासिल की है, दैट इज बायजूस। बायजूस।
अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के अगले महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आईएलओ का मुख्यालय कहां पर है? जेनेवा स्विट्जरलैंड। आईएलओ का मुख्यालय कहां पर है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में। और गिलबर्ट होंगबो जो है टोगो के, गिलबर्ट होंगबो टोगो के जो हैं वो इसके हेड बनाए गए हैं। टोगो के गिलबर्ट होंगबो 25 मार्च 2022 को अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के अगले महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। आईएलओ का मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड, याद रखिएगा। मियामी ओपन जीत के साथ नई डब्ल्यूटीए विश्व नंबर वन रैंकिंग पर कौन आ गई है? वर्ल्ड नंबर वन रैंकिंग पर कौन आ गई है? तो उनका नाम है इगा स्विटेक। इगा स्विटेक कहाँ की है? पोलैंड की है। एशले बार्टी के संन्यास लेने के बाद मियामी ओपन का खिताब किसने जीता है? इगा स्विटेक ने जीता। हाल ही में भारतीय बैडमिंटन संघ के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भारतीय बैडमिंटन संघ के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए हिमंत बिस्वा शर्मा। भारतीय बैडमिंटन संघ के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त कौन किए गए? हिमंत बिस्वा शर्मा। एशले बार्टी ने संन्यास ले लिया। केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने किस तारीख को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में घोषित किया है? राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस। अच्छा, राष्ट्रीय राष्ट्रीय डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहां पर बनाया जा रहा है? बिहार में, याद रखिएगा, पटना बिहार में। और 5 अक्टूबर को इन्होंने राष्ट्रीय डॉल्फिन डे घोषित कर दिया है। डॉल्फिन जो है भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है। डॉल्फिन जो है भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है। ठीक है, नमस्कार नमस्कार भैया। उत्तराखंड विधानसभा की पहली महिला स्पीकर कौन बनी है? गुजरात विधानसभा की पहली महिला स्पीकर कौन थी? नीमाबेन आचार्य। ये है रितु खंडूरी भूषण। रितु खंडूरी भूषण, इनका नाम क्या है? रितु खंडूरी भूषण। 27 मार्च 2022 को स्टील के कचरे से बनी स्टील रोड का उद्घाटन कहां पर किया गया? स्टील रोड का उद्घाटन कहां पर किया गया? सूरत गुजरात में। भारत में पहली स्टील रोड सूरत गुजरात में। निर्यात तैयारी सूचकांक के अनुसार किस राज्य ने पहला स्थान हासिल किया है? Export preparedness index. Export preparedness index कौन राज्य पहले स्थान पर है? गुजरात ही पहले स्थान पर है। गुजरात जो है वो पहले स्थान पर है। दूसरे नंबर पर कौन है? महाराष्ट्र। तीसरे नंबर पर कर्नाटक। दूसरे नंबर पर कौन है? महाराष्ट्र। तीसरे नंबर पर कर्नाटक। और चौथे और पांचवें नंबर पर तमिलनाडु और हरियाणा है। एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स, निर्यात तैयारी सूचकांक। 28 मार्च 2022 को लॉस एंजल्स में डॉल्बी थिएटर में ऑस्कर के किस संस्करण का आयोजन किया गया? तो चौरानवा संस्कर संस्करण आपका घोषित किया गया, 94। और इसमें विल स्मिथ को आपका बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया। बिल स्मिथ को बेस्ट एक्टर का विल स्मिथ ये रहे। जेसिका चेस्टन को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया। सर्वश्रेष्ठ डायरेक्टर का अवार्ड वही जेन कैंपिन को दिया गया। बेस्ट फिल्म का अवार्ड इसमें कोडा को दिया गया है। बेस्ट फिल्म याद रखिएगा, कोडा को दिया गया। बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसको दिया गया? कोडा को दिया गया। ये लगा हुआ है लिस्ट में पूरा। हाल ही में यूएनईपी द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे ध्वनि प्रदूषित शहर कौन सा बना? दुनिया का सबसे ध्वनि प्रदूषित ठीक है, हाँ, विल स्मिथ ने थप्पड़ मार दिया था। ढाका बांग्लादेश। लेकिन भारत में सबसे ज्यादा मुरादाबाद इंडिया में सबसे ज्यादा ध्वनि प्रदूषण है। मुरादाबाद है recorded the maximum noise pollution. तो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की रिपोर्ट के अनुसार ढाका 119 डेसिबल के साथ पहले नंबर पर है, मुरादाबाद जो है वो दूसरे नंबर पर सबसे अधिक ध्वनि प्रदूषित शहर है। सत्ताईस मार्च 2022 को स्विस ओपन 2022 बैडमिंटन का खिताब किसने जीता? तो स्विस ओपन बैडमिंटन का खिताब जीता है पीवी सिंधु ने। स्विस ओपन बैडमिंटन का खिताब किसने जीता है? पीवी सिंधु ने। राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक चैंपियनशिप का बीसवां संस्करण 28 से 31 मार्च तक कहां पर आयोजित किया जाएगा? तो यहां पर आप देख सकते हैं, इस पिक्चर को गौर से देखो, इसमें लिखा हुआ है कहीं पर ये उड़ीसा। तो ये आयोजित कहां पर किया जाएगा? उड़ीसा में। राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक्स का कौन सा संस्करण आयोजित होने वाला है? बीसवां संस्करण 28 से 31 मार्च तक कहां पर आयोजित किया जाएगा? उड़ीसा में। नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन के अंतर्गत आईआईटी में पेटा स्केल सुपर कंप्यूटर परम शक्ति का उद्घाटन किया गया। परम शक्ति कहां लगाया गया है? आईआईटी खड़गपुर में। परम शक्ति कहां लगाया गया है? आईआईटी खड़गपुर में। आईआईटी रुड़की में कौन सा लगाया गया था? परम गंगा। परम प्रवेगम कहां लगाया गया है? परम प्रवेगम आईआईएससी बेंगलोर में। परम शक्ति कहां लगाया गया है? आईआईटी खड़गपुर में, याद रखिएगा। हाल ही में किस हवाई अड्डे को कोविड चैंपियन अवार्ड से सम्मानित किया गया? कोविड चैंपियन अवार्ड से सम्मानित होने वाला हवाई अड्डा Cochin international airport. Cochin international airport. अब थोड़ा तेज तेज करते जाइए फटाफट। हाल ही में रॉबर्ट अबेला किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? रॉबर्ट अबेला किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? रॉबर्ट अबेला माल्टा के प्रधानमंत्री बने हैं और माल्टा की माल्टा की राजधानी है वलेट्टा। माल्टा की राजधानी क्या है? वलेट्टा। तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार में किस राज्य ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? Third water award. Third water award में यूपी टॉप पर आया है। थर्ड वाटर अवार्ड में कौन टॉप पर आया है? यूपी जो है वो टॉप पर आया है। दूसरे नंबर पर राजस्थान आया है, तीसरे नंबर पर तमिलनाडु आया है। ठीक है, संस्थागत श्रेणी में श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड को मिला है। नहीं भाई, एक ही महीने का तो है। 26 मार्च से 5 अप्रैल तक 11 दिवसीय आदि बाजार उत्सव का आयोजन कहां पर किया गया? आदि बाजार उत्सव का आयोजन गुजरात में किया गया। दो घंटे चलते हैं, एक एक महीने वाला JALJALA दो घंटे चलता है, भूल गए हो क्या? घबराने लगते हो। मार्च 2022 में किस बॉलीवुड अभिनेत्री को टाइम 100 इंपैक्ट अवार्ड से सम्मानित किया गया? देखना ही तो है, केवल गुजरता जा रहा है। टाइम 100 इंपैक्ट अवार्ड से सम्मानित की गई है Deepika Padukone. Time impact award से सम्मानित की गई है दीपिका पादुकोण। ठीक है, बस खत्म ही होने वाला है, खत्म ही है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किसे प्रतिष्ठित प्रेसिडेंट कलर से प्रदान किया है? तो आईएनएस वलसुरा की टीम को प्रेसिडेंट कलर प्रदान किया गया। आईएनएस वलसुरा की टीम को प्रेसिडेंट कलर प्रदान किया गया। स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट द्वारा स्टॉकहोम जल पुरस्कार किसको दिया गया है? विलफ्राइड ब्रुस्टेड। इसे जल का नोबल भी कहा जाता है। विलफ्राइड ब्रुस्टेड को, विलफ्राइड ब्रुस्टेड को।
उनतीस मार्च 2022 को कौन सा देश अपने सातवें सदस्य के रूप में पूर्वी अफ्रीकी समुदाय, ईस्टर्न अफ्रीकन समुदाय के रूप में, समुदाय के रूप में शामिल हुआ? कांगो। कांगो जो है वो ईएसी में शामिल होने वाला सातवां सदस्य बना है। हाल ही में पांचवां बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन कहां पर आयोजित किया गया है? पांचवां बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन श्रीलंका में आयोजित किया गया। पांचवां बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन श्रीलंका में आयोजित किया गया। हाल ही में किसे एसोचैम के नए चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है? तो एसोचैम के नए चेयरमैन के रूप में नियुक्त किए गए हैं Ajay Singh. Suman Sinha, confuse, Suman Sinha, right answer is Suman Sinha. ASSOCHAM के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए हैं सुमन सिन्हा। दिमाग में अजय सिंह चल रहा था। कौन सी घड़ी आई गई? Duff and Phelps celebrity and valuation report के अनुसार किसने भारत में सबसे अधिक मूल्यवान सेलिब्रिटी का दर्जा प्राप्त हुआ है? तो वह है विराट कोहली। दूसरे नंबर पर रणवीर सिंह है। वन अनुसंधान संस्थान की नई निदेशक कौन बनी है? फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की नई निदेशक बनाई गई है डॉक्टर रेणु सिंह। माधवीपुरी बुच सेबी की, Jayanti Ghosh UN advisory council, Kiran Mazumdar Shaw royal fellow of society fellow society of royal society of Edinburgh, Edinburgh society की रॉयल फेलो चुनी गई रेणु सिंह। अच्छा, वर्तमान समय में डीजी फॉरेस्ट कौन है? डायरेक्टर जनरल ऑफ वन विभाग के महानिदेशक कौन है? डीजी फॉरेस्ट है CP Goyal, Chandra Prakash Goyal, CP Goyal, Chandra Prakash Goyal. किस राज्य के जीवित जड़ पुलों को यूनेस्को की विश्व धरोहर की अस्थायी सूची में शामिल किया गया? भारत में कितने हेरिटेज साइट हैं? भारत में 40 हेरिटेज साइट है। धौलावीरा चालीसवां। मेघालय के ये जो पुल हैं, जीवित जड़ पुल, जिन जो पेड़ को बनाकर बना लिए जाते हैं नदी के ऊपर, इसको अभी हाल ही में अस्थायी सूची में शामिल किया गया। मेघालय नौवां राज्य है जिसने अभी हाल ही में आपका सीबीआई से अपना कंसेंट वापस ले लिया। जिंग किएंग जरी के नाम से इनको जाना जाता है इन पुलों को। चलिए, रिकॉर्डिंग वीडियो देखते थे अभिषेक देव, मजा आया? जिन लोगों ने शेयर नहीं किया भाई शेयर कर दीजिएगा वीडियो को, और पीडीएफ आपको सुबह तक मिल जाएगी, अभी बनी नहीं है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, और अब रात काफी हो गई तो कल करेंगे। ठीक है, चलो बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना। पूरा रिवीजन करा दिया है, कुछ भी नहीं छोड़ा है मैंने, मतलब आप सिर्फ इतना कर लेंगे, एक भी इंपॉर्टेंट न्यूज नहीं छोड़ी है, एक भी नहीं छोड़ी है।
कुछ चलिए नाम ले लेते हैं जो लोग लास्ट तक लाइव रहे हैं। Kushwaha, Riyaz, Deepa Das, very good, Sudhir Gupta, Hrithik, Abhishek Das, Kushwaha, Riyansh, Riyansh Kushwaha, Shivangi Gupta, Diksha Srivastava, Jai Mahakal, Kundan Sharma, enigmatic soul, thank you, Sunny Kumar, Dheeraj Gupta. कल स्टेट current affairs कराऊंगा, आना जरूर 9 बजे, कल स्टेट current affairs कराऊंगा। सुधीर गुप्ता, जीत राजवीर, हाँ जी, अब डेली सुबह 5:30 बजे आएगी क्लास, सुबह जल्दी उठिए, आप भी उठिए, मैं भी उठूंगा। 5 बजे हम लोग सभी क्या करेंगे, उठेंगे और मतलब उठेंगे 4:30 बजे, फिर 5 बजे टहलने जाएंगे, 5:30 बजे वापस आएंगे और फिर आपको current affairs कराएंगे, ठीक है। चलिए खत्म, टाटा बाय बाय। पीका पीका, महेश सैनी, कुंदन शर्मा, कुंदन बड़े दिन बाद आए यार, हाँ, Saurabh, Pratiksha, happy Ramnavami sir in advance, आपको भी रामनवमी की बहुत बहुत बधाइयाँ, कल है, है ना। चलो कार्ब साहब बढ़िया, रवि कुमार, धीरज कुमार, महेश सैनी, ओंकार कुमार, सभी को बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत धन्यवाद। Rahul Gupta, Kunti Verma, R K Maurya, Kittu Singh, thank you, thank you Sonu, thank you, मैं भी ले लिया तेरा नाम, दीक्षा। चलिए adios amigo, bye bye, take care.